हम लोग बात करेंगे फ्रेंच रेवोल्यूशन की, तो मैं ये डाउट आपका क्लियर कर देता हूं because बच्चों के मन में डाउट आता है। फ्रांस का समाज तीन हिस्सों में बटा हुआ है। अब मजे की बात यहाँ पे क्या है, इन दोनों में से कोई भी टैक्स नहीं भरता। समाज का जम के मजा ले, टैक्स का जम के मजा ले, कि राजा के अगेंस्ट आंदोलन करना जरूरी है। फ्रेंच रेवोल्यूशन के नाम से जानते हो, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की कहते हो। गरीब लोग हैं बेटा, उनको भी यहाँ पे अधिकार नहीं मिला। स्टैचू ऑफ लिबर्टी ध्यान दीजिएगा, तीन कलर होंगे जो फ्रांस के लोगों को रिप्रेजेंट करेंगे। आपको पूरे कॉन्सेप्ट को रिवाइज कराने के। चलिए, तो क्या हालचाल मेरे पीवीएंस, कैसे हो तुम सब? उम्मीद है बहुत अच्छे हो, बहुत जबरदस्त हो, बहुत बढ़िया हो। तो स्वागत है आप सबका आपके जबरदस्त वाले सुपर वाले प्लेटफॉर्म यानी Physics Wallah के ऊपर और एक जबरदस्त session के अंदर। मैं हूं आपका अपना दोस्त, आपका फ्रेंड, आपका मेंटोर, आपका गाइड कुणाल this side. अब तुम यही सोच रहे हो सर कि आप ऐसा क्या लेकर के आए हो आज अपने पिटारे से। तो देखिए मैं सही बताऊं, पिटारा तो देखो भैया Physics Wallah का है और आपके Physics Wallah के फाउंडेशन चैनल पे इस पिटारे से हर बार कुछ ऐसा आता है जो हमारे बच्चों को एकदम मस्त, एकदम जबरदस्त और खतरनाक तरीके से पढ़ाई करने के बारे में बताता है। और अगर आप देखोगे बच्चे तो एक ऐसी सीरीज थी जो हमने चलवाई थी बच्चों के लिए लास्ट ईयर भी, यानी Mind map series. कम समय के अंदर बच्चों को कॉन्सेप्ट को रिवाइज कराने वाली सीरीज। देखो बहुत सिंपल सी बात है यार, चैप्टर्स आपने दस बार पढ़े हैं, है ना, नो डाउट, चाहे मैराथन्स हो, चाहे वन शॉट लेक्चर्स हो, चाहे बैचेस के लेक्चर्स हो, आपने हर जगह चैप्टर्स को पढ़ा हुआ है अपने बैचेस के अंदर, अपने यूट्यूब वीडियोस के अंदर। अब सवाल उठता है यार कि सर कई बार ऐसा होता है कि चैप्टर का जो लेंथ है वो काफी ज्यादा हो जाता है, यानी वीडियो का ड्यूरेशन काफी ज्यादा हो जाता है। तो सर ये बताइए कम समय के अंदर जो है अभी यहाँ पे किस तरीके से रिवाइज किया जाए, कम समय के अंदर जो है किस तरीके से चैप्टर को किया जाए। तो बच्चे देखो बहुत सिंपल है कि आपको रिवीजन के लिए कई बार जो है बहुत छोटी छोटी वीडियोस की जरूरत होती है जिसका ड्यूरेशन बहुत कम हो, जिसको आप सुन करके कहानी समझ करके रिवाइज कर लो कि अच्छा चैप्टर में ये हुआ था। तब क्या होगा, जब आप क्वेश्चन आंसर पढ़ोगे तो आपको बड़ी आसानी से याद आ जाएगा कि चैप्टर की कहानी ऐसी थी। और यहां पे आता है हमारा Mind map series. तो Mind map series की शुरुआत करते हैं यार एक बहुत जबरदस्त चैप्टर के साथ, हिस्ट्री के, यानी the rise of nationalism in europe. इस वो पूरे सीरीज के अंदर, इस पूरे टॉपिक के अंदर, आज इस पूरे वीडियो के अंदर मैं क्या करने वाला हूं, एकदम क्विक तरीके से आपको रिवाइज कराऊंगा कि nationalism in europe का कॉन्सेप्ट क्या था, इस चैप्टर के अंदर क्या-क्या हुआ, इस कहानी में क्या-क्या हुआ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फटाफट से, देर किस बात के बच्चों, let's get started. चलो तो बच्चों हम लोग क्या-क्या बातें करेंगे। नंबर वन, हम लोग बात करेंगे फ्रेंच रेवोल्यूशन की और the idea of a nation की, कि भैया किस प्रकार से फ्रेंच रेवोल्यूशन ने एक राष्ट्र के आइडिया का निर्माण किया, लोगों के अंदर एक फीलिंग का निर्माण किया। हम बात करेंगे किस प्रकार से यूरोप के अंदर राष्ट्रवाद बनाया गया, इस भावना को जागृत किया गया, ठीक है। साथ ही साथ हम पढ़ेंगे लिबरल nationalism के बारे में, हम पढ़ेंगे कंजर्वेटिज्म के बारे में, यूनिफिकेशन के बारे में और बहुत सारी मस्ती भरी बातें। चलो तो आइए स्टार्ट करते हैं फटाफट से भैया डी के समोसे भंडार के गर्मा गर्म समोसे लाल चटनी हरी चटनी के साथ खा करके हमारे बच्चों के साथ let's start this chapter. चलो तो अगर आपको याद हो बच्चों तो हम लोग की कहानी स्टार्ट होती है फ्रांस से। देखिए फ्रांस की अगर हम बात करें तो फ्रांस में एक बहुत जबरदस्त राजा था जिसका नाम था लुई सिक्सटीन और उसकी एक बहुत सुंदर सी वाइफ थी जिसका नाम था मैरी एंटोनेटे।
अभी ये क्या थे, ये दोनों जब बालक थे, बालक मतलब जब बोर्ड एग्जाम लिखने वाली इनकी उम्र थी, यानी 14-15 साल की, तब इनकी शादी हुई थी। अब कुछ बच्चे कहेंगे सर हमने एनसीईआरटी में 20 साल पढ़ा है। बच्चे अगर हम एनसीईआरटी को दोबारा पढ़ेंगे जाकर के नाइन्थ वाली, तो उसमें यह लिखा है कि मालिक ये 20 साल की एज में राजा बने थे, ना कि 20 साल की एज में शादी की थी, ठीक है। तो अगर आपको यह पता करना हो कि इन्होंने शादी कितने एज में की थी, तो आप सिंपल सी बात है, फ्रेंच गवर्नमेंट के, फ्रेंच सरकार के आर्काइव्स हैं, उनके रिकॉर्ड्स हैं, जिसमें इनकी एज बताई जाती है कि 14-15 साल के आसपास की एज थी जब इन दोनों की शादी हुई थी, ठीक है, डन। चलो तो मैं ये डाउट आपका क्लियर कर देता हूं बिकॉज बच्चों के मन में डाउट आता है कई बार, ठीक है। तो और दिक्कत ये कि बच्चे एक्सप्लोर नहीं करते, तो बच्चों को पता भी नहीं चलता कि यार इसके पीछे कहानी कुछ और है। अब क्या होता है कि आपको याद हो बच्चों, तो <clears throat> फ्रांस के अंदर जो राजा था इसके पास बहुत पावर थी, राजा अपनी मनमानी चलाता था, लोगों की बात नहीं सुनता था। साथ ही साथ जो फ्रांस का समाज था उसमें बहुत दिक्कत थी, परेशानी थी, दुख था, दर्द था, पीड़ा था। क्यों? बिकॉज फ्रांस का समाज तीन हिस्सों में बटा हुआ है। नंबर वन आपका फर्स्ट एस्टेट जिसको आप क्लर्जी कहते हैं, यानी वो लोग जो कि चर्च के अंदर, चर्च क्या होता है जहां पे क्रिश्चियन लोग प्रार्थना करने जाते हैं। तो चर्च में जैसे हम लोग के हिंदुइज्म के अंदर मंदिरों में पंडित जी होते हैं, तो वैसे चर्च के अंदर भी क्या होते हैं, प्रीस्ट होते हैं। प्रीस्ट का काम क्या होता है, प्रार्थना करना, भगवान से प्रेयर वगैरह कंडक्ट करना। तो इन प्रीस्ट में भी ना कई सारी रैंक होती है, कई सारी हायरार्की होती है। कुछ प्रीस्ट जो है बहुत हाई लेवल के होते हैं, जैसे बिशप हो गए, आर्च बिशप हो गए। तो उस जमाने में इनके पास बहुत पावर हुआ करती थी। तो ये लोग नंबर वन, एक तो जिंदगी के सारे सुख उठाते थे, सारी सुविधाएं उठाते थे। दूसरी बात, ये लोगों से टैक्स वगैरह वसूलते थे। तीसरी बात कि सरकार के अंदर इनकी काफी ज्यादा चलती थी। तो पहला तो ये हो गया। दूसरे हमारे समाज के नोबिलिटी वाले लोग, नोबिलिटी वाले लोग कौन है, जो बहुत अमीर लोग हैं, बहुत पावरफुल लोग हैं, ठीक है। इनके पास बहुत पैसा है, बहुत पैसा है इनके पास, और पैसे के साथ साथ इनके पास काफी सारी पावर है। यानी सरकार में अगर आप देखो तो राजा के पास जो पावर थी वो तो थी ही थी, बट राजा के डिसीजंस को कई बार जो है ये लोग मिलकर इन्फ्लुएंस करते थे। अब मजे की बात यहां पे क्या है कि ये दोनों जो स्टेट्स हैं आपके, दोनों जो ग्रुप्स हैं आपके समाज के, इन दोनों में से कोई भी टैक्स नहीं भरता, ठीक है। यानी समाज के सारे बेनिफिट जो हैं, सारे मजे ये लोग लूटते हैं। ये लोग के पास ये वाला गाना बड़ा फिट बैठता है, ले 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 मजा ले, है ना, समाज का जम के मजा ले, टैक्स का जम के मजा ले, बेनिफिट जम के मजा ले। तो अगर आप देखोगे ये दोनों स्टेट्स के लोग ये वाला गाना गाते हैं, सारे टैक्स ये लोग वसूलते हैं, सारे सोशल बेनिफिट्स यही मजे उठाते हैं, और बच जाता है हमारा कॉमन इंसान, यानी जो इस समाज का तीसरा ग्रुप है, यानी थर्ड स्टेट जिसको आप कहते हैं कॉमन पीपल। तो ये कॉमन इंसान के सर पे बहुत ज्यादा बोझ है, बिकॉज इस कॉमन इंसान को क्या करना है, सारे टैक्स भरने, और बदले में क्या है यार, इसको कोई भी सोशल बेनिफिट दिया नहीं जाता। अब क्या होता है, जब फ्रांस में लिटरेसी रेट्स बढ़ते हैं, लोग थोड़ा पढ़ लिखते हैं, तो पढ़ने लिखने के बाद लोगों को समझ में आता है कि यार ये राजा जो है हमारा बेवकूफ बना रहा है, राजा हमें फुद्दू बना रहा है, राजा हमारा बेवकूफ बना रहा है, अभी क्या है यार इसका गेम बजाना पड़ेगा अपने को। तो यहाँ पे जो फ्रांस के जो पढ़े लिखे लोग हैं, इनके मन में एक भावना आती है कि यार एक काम करना जरूरी है कि राजा के अगेंस्ट आंदोलन करना जरूरी है, है ना, बिकॉज लोग पूरे फ्रांस के परेशान हैं, ना लोगों के पास खाने को है, ना लोगों के पास पहनने को है, लोग गरीबी भी बहुत है लोगों में, है ना। और जो हमारे अमीर लोग हैं वो इस बात से परेशान है कि इनके पास पैसा होते हुए भी इनके पास अधिकार नहीं है। अब ये लोग सारे लोग क्या करते हैं, ये लोग सारे लोग मिल करके डिसाइड करते हैं कि अभी राजा का गेम बजाना पड़ेगा।
राजा का बैंड बजाना पड़ेगा। तो ये लोग क्या करते हैं, लोग करते हैं आंदोलन, जिसको आप लोग फ्रेंच रेवोल्यूशन के नाम से जानते हो, ठीक है। 1789 में भैया राजा का इतना खतरनाक आंदोलन करते हैं लोग कि भैया राजा को धोती उठा भागना पड़ता है। अब क्या होता है, राजा के पास कोई ऑप्शन तो बचता नहीं है, बट इन लोगों की बातें मानने के अलावा। तो अभी क्या होता है कि 1789 में से पहले राजा के पास बहुत पावर थी, लेकिन 1789 में जब क्रांति स्टार्ट हुई, जब रिवोल्यूशन स्टार्ट हुआ, उसके बाद आप देखते हो कि 1791 के अंदर एक नई सरकार बनती है फ्रांस में, जिसको आप कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की कहते हो। कहने का मतलब है कि सरकार का लीडर नो डाउट राजा ही रहने वाला है, लेकिन उसकी पावर पे कंट्रोल लगा दिया गया है बाय अ कॉन्स्टिट्यूशन। यानी एक संविधान आ गया है फ्रांस के अंदर, उस संविधान में रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, राजा की पावर को भी डिवाइड कर दिया गया। तो पहले जो राजा जी अपनी मनमर्जी चलाते थे, अपनी मनमर्जियां करते थे, जो उनके मन में आता था वो करते थे, अभी वही राजा जी बेचारे संविधान द्वारा बाउंड कर दिए गए। लेकिन अभी दिक्कत, समस्या, प्रॉब्लम यह है कि लोगों के अंदर एक दिक्कत है। लोगों के अंदर दिक्कत क्या है, ठीक है, लोगों के अंदर दिक्कत क्या है बच्चे, चलिए आइए देखते हैं फटाफट से। तो लोगों के अंदर दिक्कत यह है बेटा कि यहाँ पे फ्रांस के अंदर अभी भी जो हमारे गरीब लोग हैं उनको यहाँ पे अधिकार नहीं मिला, ठीक है, तो हमारे जो गरीब लोग हैं बेटा उनको भी यहाँ पे अधिकार नहीं मिला। तो फ्रांस की सबसे बड़ी दिक्कत ये है। तो हमने क्या देखा यहाँ पे कि अभी 1791 में हालाँकि सरकार बदल गई, लेकिन जो गरीब लोग हैं इनको फिर अधिकार नहीं मिला, बिकॉज 1791 में जो सरकार चेंज हुई यानी कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की बनी, उसने अधिकार किसको दिया? उसने अधिकार दिया सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे किसको? अमीर लोगों को। अभी देखो जितनी मैं कहानी सुना रहा हूं तुमको, पॉपकॉर्न ले आओ भैया, बिस्कुट ले आओ, नमकीन ले आओ, चाय ले आओ, कॉफी ले आओ, जो तुम्हारा खाने पीने का मन है सब ला के रख लो अपने पास। इस कहानी को ध्यान से सुनो भैया, कहानी सुना रहे हैं बढ़िया एकदम, बुला लो सबको, अपने घर वालों को बुला लो, कहो आओ भैया कहानी सुनाते हैं, बहुत मजेदार कहानी राजा की, ठीक है। तो बुला लो, खाना पीना एकदम बढ़िया ले आओ अपना, कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं, बट कहानी सुनना ध्यान से, कहानी सुनोगे कंसेप्ट एकदम चमक जाएगा, ठीक है भाई। चल तो अभी क्या हुआ कि जो 1791 में सरकार बनी यानी कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की, अब इसने क्या किया, जितने भी ऐसे लोग थे जो अमीर थे, जिनके पास पैसा था, जो टैक्स भर सकते थे, है ना, ऐसे जितने भी आदमी लोग थे 25 साल से ऊपर के, मेन लोग, मेन मतलब आदमी लोग, ठीक है, जितने भी 25 साल से ऊपर के थे उनको दे दिया यहाँ पे वोटिंग का अधिकार। अब बेचारा जो गरीब आदमी वो क्या करे, गरीब आदमी की हालत वैसी की वैसी है ना, महिलाओं की हालत वैसे की वैसी, बच्चों को तो वैसे ही कोई लेना देना नहीं है, है ना, डेफिनेट सी बात है यार, बच्चों को थोड़ी अधिकार देंगे वोटिंग के। नाउ अब क्या है कि यहाँ के जो गरीब भाई लोग हैं वो कह रहे हैं यार हमारे साथ बहुत नाइंसाफी हुई है, तो मालिक हम भी आंदोलन करेंगे। अब इनमें, इन सब में गरीब लोगों में क्या है कि एक नेता उभर के आता है सामने जिसका नाम था मैक्सिमिलियन रोबेस्पियर। अब रोबेस्पियर भैया कहता है काम करो, मैं तुम्हारा नेता हूं, सब लोग मेरे साथ मिलकर चलो, हम लोग फिर से आंदोलन करते हैं। तो लोग और आंदोलन करते हैं, अब और आंदोलन करते हैं तो क्या होता है भैया, फ्रांस के अंदर फिर से सरकार में चेंज आता है। 1792 में क्या होता है, फ्रांस बन जाता है रिपब्लिक। या यानी अब क्या होता है कि यहाँ पे जितने भी 21 इयर्स और उससे ऊपर के जो मेन हैं उनको वोटिंग के अधिकार मिल जाते हैं, महिलाओं को अभी भी अधिकार नहीं मिलता यार, महिलाएं अलग ही दुखी हैं यार। इसके अलावा आप देखोगे तो फ्रांस में जो क्रांति हो रही है ना, तो ये जो क्रांतिकारी हैं, जो रेवोल्यूशनरीज हैं, इन्होंने बहुत सारे ऐसे कदम उठाए हैं जिससे लोगों में ये भावना जाग हो सके, ये भावना आ सके कि हम लोग फ्रांस के निवासी हैं, पहले क्या था कि फ्रांस में रहने वाले लोगों के अंदर कोई ऐसा कॉमननेस का फीलिंग नहीं था। उनको सिंपल से एक बात पता थी कि भैया हम सब लुई सिक्सटीन के राजा, लुई सिक्सटीन हमारे राजा हैं, हम इनकी प्रजा हैं, हम इनके राज्य के निवासी हैं, दैट्स ऑल। हम फ्रांस के निवासी हैं, हम फ्रांस राष्ट्र के निवासी, फ्रेंच नेशन के निवासी हैं, ये वाला फीलिंग इन लोगों के अंदर नहीं है। इनके बाद सिंपल था, इनको एक बात पता थी कि लुई सिक्सटीन राजा है, हम उसके राज्य में रहते हैं, दैट्स ऑल। इनमें आपस में कोई कॉमन बॉन्डिंग नहीं। तो जो क्रांतिकारी थे फ्रांस के, उनको ये बात समझ में आई कि अगर लोगों को एकदम एक साथ लेकर के आना है तो कुछ ऐसे कदम उठाने पड़ेंगे जिससे इन लोगों में आपस में कॉमन बॉन्डिंग बने। तो लोगों के अंदर राष्ट्रवाद की भावना तभी जागृत होगी, तभी जगेगी जब लोगों को ये फील होगा कि हम एक देश के हिस्सा हैं, ना कि सिर्फ एक किंगडम के हिस्सा हैं। जब लोगों को यह लगने लग जाएगा कि हम इस देश के निवासी हैं। आज हमको क्या लगता है, हम भारत के निवासी हैं यार, वी आर इंडियन सिटीजन्स, हम भारतीय नागरिक कहलाते हैं, हमारी पहचान भारत है, हमारी पहचान कोई एक स्टेट नहीं है, कोई एक राज्य नहीं है, हमारी पहचान भारत है। तो ये फीलिंग कैसे आई? ये फीलिंग आई है जब हमने स्ट्रगल किया, जब लड़ाई की, जब एक साथ आंदोलन किए। तो फ्रांस के अंदर भी जो क्रांतिकारी है वो कुछ ऐसा ही करना चाहते हैं कि लोगों को इस बात में भरोसा हो जाए कि वो फ्रांस के निवासी हैं, फ्रेंच सिटीजन हैं, ठीक है। और यही फीलिंग आपकी राष्ट्रवाद है, यही फीलिंग आपका nationalism है। अब देखिए क्या है कि फ्रेंच आर्टिस्ट उस जमाने में बड़ी जबरदस्त जबरदस्त पेंटिंग्स बनाया करते थे। उसमें से एक पेंटिंग आपकी किताब में भी आती है, इसको 1848 में बनाया था हमारे सोरो भैया ने। अब सोरो भैया कौन है भैया? सोरो भी एक फ्रेंच आर्टिस्ट हैं। कौन है बेटा Soro? Soro is a French artist, ठीक है। अगर आप देखोगे तो सौरव भैया कौन है? सौरव एक फ्रेंच आर्टिस्ट हैं जिन्होंने 1848 यानी 1848 में एक पेंटिंग बनाई थी, है ना। इनफैक्ट चार प्रिंट्स बनाए थे, चार अलग अलग पेंटिंग्स बनाए थे। उसमें से एक आपके बारे में दिखाया गया, आपको यहां दिखाया गया। एक का नाम था dream of world wide democratic और सोशल रिपब्लिक, और इस पेंटिंग का नाम है the pact between the nations. Pact का मतलब होता है एग्रीमेंट। अब यहाँ के सौरव भैया क्या कर रहे हैं? सौरव भैया कुछ अलग ही इमेजिन कर ले रहे हैं, ऐसा इमेजिनेशन जिसका रियल होना जो है अपने आप में बहुत ज्यादा मुश्किल है। तो सौरव भैया क्या करें, सौरव भैया यहाँ पे कुछ अलग इमेजिन करके बैठे हैं, है ना। अब फॉर एग्जाम्पल अगर मैं तुमसे ये बोलूं कि यार क्या काश ऐसा हो जाए कि मैं तुम्हारी क्लास ले रहा हूं और मेरी क्लास में एलियन एंटर कर जाएं और एलियन एंटर करके मेरे से बोले चल भाई क्लास वास बाद में ले लियो, एक काम करते हैं चल डांस करते हैं इश्क तेरा तड़पावे पे, ठीक है। तो क्या ये पॉसिबल है? क्या ये पॉसिबल है कि मैं तुम्हारे लिए क्लास ले रहा हूं, तुम्हारे Mind map पढ़ा रहा हूं, तब तक एलियन की शिप आए, स्पेसशिप आए यहाँ पे एंटर करे और कहे चल भाई पढ़ा बाद में लेना, कोई टेंशन नहीं, अभी हम लोग डांस करेंगे इश्क तेरा तड़पावे, ऐसा करके, ठीक। तो आप कहोगे सर क्या है, सर क्या फेंक रहे हो सर आप तो, है ना, ऐसा पॉसिबल ही नहीं है, ऐसा थोड़ी हो सकता है। तो बच्चे यूटोपियन विजन उसी को कहते हैं, यानी कोई ऐसा सपना, कोई ऐसा इमेजिनेशन जिसका रियलिटी में एग्जिस्ट करना बहुत मुश्किल है, इसको हम कहते हैं यूटोपिया, ठीक है। अगर सौरव भैया की बात करोगे तो सौरव भैया ने भी कुछ ऐसी ही पेंटिंग बना डाली। सौरव भैया कह रहे हैं कि अभी जितने भी आपके अलग-अलग राजाओं के किंगडम है उन्होंने अपने राजाओं के किंगडम से आजादी पा ली है, राजाओं को भगा दिया है, और ये सारे लोग क्या बन गए, डेमोक्रेटिक बन गए, डेमोक्रेटिक देश बन गए, रिपब्लिक बन गए, ठीक है। और आप देख सकते हैं कि ये जो लोग हैं अपना अपने देश का झंडा कैरी कर रहे हैं और अपने अपने देश का ड्रेस पहने हुए हैं, और ये सब लोग एक आंटी को रिस्पेक्ट देते हुए जा रहे हैं। इन आंटी का नाम है लिबर्टी आंटी। अब देखिए लिबर्टी आंटी कौन है, होता क्या था उस जमाने में जब फ्रेंच आर्टिस्ट थे, है ना, फ्रेंच आर्टिस्ट बड़े पॉपुलर हुए, तो इन लोगों ने क्या किया कि लोगों को एक विजुअल रिप्रेजेंटेशन देने के लिए, लोगों को समझाने के लिए कि देखिए आपको इसके लिए लड़ाई लड़नी है, इन्होंने क्या किया, जो क्वालिटीज थी उनको एक ह्यूमन फॉर्म देना स्टार्ट कर दिया। जैसे फॉर एग्जाम्पल क्वालिटीज क्या होती है, लव हो गया, हेट्रेड हो गया, आप किसी से प्यार करते हो, किसी से हेट करते हो, ये आपकी क्वालिटी है। अब अगर देखोगे तो लव को कई बार है ना, लव यानी प्यार की क्वालिटी को कई बार एक एंजल की तरह दिखाया जाता है, कई बार ऐसे दिल बना के दिखाया जाता है, है ना। तो आप क्या कर रहे हो, किसी क्वालिटी को एक इमेजिनेशन का फॉर्म दे रहे हो, एक पिक्चर का फॉर्म दे रहे हो। तो वैसे ही लोग क्या करते थे, क्वालिटी को एक ह्यूमन फॉर्म दे देते थे, जिससे लोग इस बात को रिलेट कर पाए, लोग अपने आप को जोड़ के देख पाए। जैसे हम अपने देश को भारत माता से रिलेट करते हैं, तो भारत माता को आपने देखा है, नहीं देखा, लेकिन हमने देश को इमेजिन किया है कि वो भी एक ह्यूमन है, है ना, भारत माता है, एक देवी है, तो देश से अपने आप को रिलेट करके हम देख पा रहे हैं। तो वैसे ये लोग क्या करते थे, ये क्वालिटीज को क्या करते थे, ह्यूमन फॉर्म प्रोवाइड करते थे। इंग्लिश में इसको पर्सोनिफिकेशन कहते हैं। जब आप किसी नॉन लिविंग थिंग को, किसी आइडिया को एक ह्यूमन फॉर्म दे देते हैं, एक ह्यूमन जैसे दिखाते हैं, तो उसको हम कहते हैं पर्सोनिफाई करना। तो वैसे ही उस जमाने के जो आर्टिस्ट थे इन क्वालिटीज को पर्सोनिफाई करते थे। जैसे यहाँ पे जो लिबर्टी, लिबर्टी का मतलब होता है फ्रीडम, स्वतंत्रता को इन्होंने पर्सोनिफाई किया है एज अ फीमेल फिगर, ठीक है, डन। नाउ अब अगर आप देखोगे तो यहाँ पे जो आंटी है हमारी, इनके हाथ में एक टॉर्च है, आपको दिख नहीं रहोगे लेकिन है, ठीक है। एनसीईआरटी का बच्चे इमेज ही कुछ ऐसा है। अगर आप देखो तो आंटी जी ने हाथ में एक टॉर्च पकड़ रखी, एक मशाल पकड़ रखी है। इस मशाल का सिंबोलिज्म बहुत सिंपल है। इस मशाल का मतलब है कि जो उसमें जलती हुई आग है वो आपके अज्ञान के अंधेरे को दूर कर देगी और आपके अंदर बहुत सारा ज्ञान आ जाएगा, बहुत सारा नॉलेज आ जाएगा। इसको हम कहते हैं टॉर्च ऑफ एनलाइटमेंट। यानी आप सोच पाओगे, आप समझ पाओगे, अभी आप जो है आँख बंद करके किसी चीज पर भरोसा नहीं करोगे, आप आंदोलन करोगे गलत चीजों के अगेंस्ट, तो ये सारी चीजों का नॉलेज आपके अगेंस्ट आ जाएगा। ये इसी बात को सिंबलाइज करती है। अब अगर आप देखेंगे इनके दूसरे हाथ में एक बढ़िया सी किताब है। इस किताब में क्या लिखा हुआ है, इस किताब में अधिकार लिखे हैं, राइट्स ऑफ मैन लिखे हैं ना। इस किताब में लिखा है rights of man and citizen, कि एक इंसान के क्या क्या अधिकार हैं। अब अगर आप देखोगे ये आपका लिबर्टी है, स्टैचू ऑफ लिबर्टी, ध्यान दीजिएगा। अगर आप देखोगे इस पेंटिंग के नीचे यहाँ पे बहुत सारा कूड़ा पड़ा हुआ है। क्या पड़ा हुआ है बच्चे? बहुत सारा कूड़ा। अब ये कूड़ा किस चीज का है बेटा? ये कूड़ा है आपका एब्सोल्यूटिस्ट इंस्टीट्यूशंस का। एब्सोल्यूटिस्ट इंस्टीट्यूशंस। अब देखिए एब्सोल्यूटिस्ट इंस्टीट्यूशंस क्या होते हैं बेटा? ये वो सरकारें थी जहां के लीडर्स के पास सुप्रीम पावर थी। यानी फॉर एग्जांपल आपकी राजा की सरकारें, आपकी मोनार्कीज, जैसे लुई सिक्सटीन की सरकार 1789 के पहले, तो इनके पास क्या थी? इनके पास बहुत ज्यादा पावर थी, बहुत खतरनाक वाली पावर थी, राइट। और ये जैसा चाहते थे वैसा करते थे। यानी जो लोग इनके अगेंस्ट आवाज उठाते थे उनके आवाज को हमेशा के लिए खामोश कर देते थे, है ना। मान लो अगर तुमने बोला कि राजा तुमने गलत अधिकार लिया है, तुमने गलत राइट्स लिए हैं, है ना, राजा तुम गलत डिसीजन ले रहे हो, तो राजा क्या कहता था? खामोश, अरे तू मेरे को बताएगा मैं कौन सा डिसीजन लूंगा, अब तू मेरे को बताएगा मैं क्या करूंगा, मैं चाहे खाऊं, मैं चाहे सोऊं, मैं चाहे जो करूं, मैं चाहे टैक्स बढ़ाऊं, तू क्या होता है, कौन है, है ना। तो अगर आप देखोगे राजा तुमको ऐसे रिस्पॉन्ड करेगा, ठीक, डन। तुम राजा को बोलोगे भैया आप गलत काम कर रहे हो, तो राजा करेगा तू मेरे को बताएगा कि मैं क्या करूंगा, मैं क्या खाऊंगा, मैं क्या सोऊंगा, मैं टैक्स बढ़ाऊंगा, मार दूंगा तेरे को, ए, ऐसा करके राजा तुमको रिस्पॉन्ड करेगा, ठीक है। तो ये टाइप की जो सरकारें हैं क्या कहलाती हैं, ये कहलाती हैं एब्सोल्यूटिस्ट इंस्टीट्यूशंस, जहां पे राजा बहुत ज्यादा पावरफुल है, सरकार का लीडर बहुत ज्यादा पावरफुल है और वो अपने अगेंस्ट कोई भी क्रिटिसिज्म बर्दाश्त नहीं करता, वो अपने अगेंस्ट किसी की भी आवाज को बर्दाश्त नहीं करता, ठीक है, डन। चलिए, तो यहाँ पे फ्रेडरिक सोरो भैया कह रहे हैं कि लोगों ने ऐसी सरकारों से आजादी पा ली है, लोग डेमोक्रेटिक राज्य बन गए हैं, डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस बन गए हैं और ये सब लोग अपनी रिस्पेक्ट देके जा रहे हैं किसको, हमारी लिबर्टी आंटी को, ठीक है। तो लिबर्टी आंटी मतलब स्टैचू ऑफ लिबर्टी को, डन। आगे बात करते हैं। अब सवाल उठता है यार कि जो फ्रेंच फ्रेंच रेवोल्यूशन किया गया उसने बहुत सारे लोगों के मन में बहुत सारी भावनाएं जगा दी। अच्छा, इस सबके बीच में एक डिबेट उठती है यार कि एक नेशन स्टेट है क्या, है ना, एक राष्ट्र है क्या। तो देखिए, एक राष्ट्र एक मॉडर्न स्टेट से अलग कैसे? अगर आप एक मॉडर्न स्टेट की बात करेंगे तो मॉडर्न स्टेट में क्या है, एक सरकार है और वो सरकार एक बड़े से इलाके में रूल कर रही है, दैट्स ऑल. वहां के लोगों से उस सरकार का कोई दूर दूर तक लेना देना नहीं है, ठीक है। बहुत सिंपल है कि वहां के लोगों से उस सरकार का दूर दूर तक कोई लेना देना नहीं है, उसको हम कहते हैं एक मॉडर्न स्टेट, यानी एक सेंट्रल गवर्नमेंट है, एक सेंट्रल गवर्नमेंट है और वो बड़े से इलाके में रूल कर रही है, that's all. But nation state इससे अलग है। नेशन स्टेट में क्या है कि यहाँ पे रहने वाले लोग, यहाँ के सिटीजन्स और यहाँ के जो राजा हैं, यहाँ के रूलर्स हैं, उन दोनों में कॉमन बॉन्डिंग है। वो हो सकता है कॉमन भाषा का प्रयोग करते हो, एक कॉमन कल्चर हो उनका, एक कॉमन जीने का तरीका हो, या एक कॉमन स्ट्रगल का वो हिस्सा रहे हो। तो इनके बीच में ना एक कॉमननेस, एक कॉमन बॉन्डिंग है। आप जैसे देखोगे जर्मनी में स्टार्टिंग में जब जर्मनी बना तो जर्मनी के अंदर जितने भी स्टेट्स थे वहां के सारे लोग वहां पे जर्मन भाषा बोलते थे, वहां के राजा भी जर्मन भाषा बोलते थे, उनका कल्चर भी एक जैसा था। तो एक बड़ा अच्छा एग्जाम्पल है किसका, नेशन स्टेट का। तो नेशन स्टेट में यही खासियत है कि राजा के बीच में, रूलर्स के बीच में और लोगों के बीच में कॉमन बॉन्डिंग एग्जिस्ट करती है। और ये कॉमन बॉन्डिंग बनाना इतना आसान नहीं है। अगर हम फ्रांस का एग्जाम्पल लें तो फ्रांस के जो क्रांतिकारी उन्होंने कई सारे स्टेप्स उठाए तब जाके फ्रांस के लोगों में कॉमन बॉन्डिंग क्रिएट हो पाई। अब फॉर एग्जाम्पल अगर आप देखोगे तो राष्ट्रवाद का पहला बेहतर एग्जाम्पल है आपका फ्रेंच रेवोल्यूशन ऑफ 1789। अब यहाँ के क्रांतिकारी क्या चाहते थे, यहाँ के क्रांतिकारी चाहते थे कि लोगों के बीच में कॉमन आइडेंटिटी बने, लोगों के बीच में कॉमन बिलोंगिंग बने। इसके लिए उन्होंने क्या किया, इसके लिए उन्होंने कुछ खतरनाक कदम उठाए। जैसे नंबर वन, आज हम लोग भारत को क्या कहते हैं, भारत हमारा देश है, भारत हमारी मदरलैंड है। हम लोग भारत को मदरलैंड कह के संबोधित करते हैं ना, हम लोग रेफर करते हैं कि इंडिया is our motherland. तो वैसे ही इन्होंने क्या कॉन्सेप्ट लेके आए, ये कॉन्सेप्ट लेके आए फादरलैंड का, कि फ्रांस हमारा फादरलैंड है। अब आप पूछोगे सर मदर क्यों नहीं है, रीजन ये है बच्चे, जो समाज आप देखोगे उस जमाने का तो काफी ज्यादा मेल डोमिनेटेड है, है ना, यानी मेल्स का जो डोमिनेशन है, जो पावर है थोड़ी ज्यादा है यहाँ पे, पुरुष प्रधान समाज। तो यहाँ पे जो है कॉन्सेप्ट आता है फादरलैंड का। किसका कॉन्सेप्ट आता है बच्चे, फादरलैंड का, कि देश हमारा फादरलैंड है। और ये लोग कहते हैं कि अभी जो नागरिक हैं यहाँ पे रहने वाले जो लोग हैं उनको सिर्फ एक नाम से जाना जाएगा, दैट इज ली सिटोयन, यानी सिटीजन। पहले क्या था फ्रांस में, अगर आप देखोगे तो फ्रांस में जो मेल होते थे, मेल मतलब आदमी लोग, उनको जो है मोसायर कहते थे, और जो फीमेल्स होती थी उनको आप मडाम कहते थे। अब इसका मतलब ये नहीं कि तुम स्कूल में चले और जाके बोल दो कि कुणाल सर ने कहा कि madam you are very beautiful, ठीक है। हाँ, उसके बाद मडाम जो है तुम्हारी तुम्हारे पीछे भागेंगे और मेरे पीछे भागेंगे, वो तो अलग ही है। तो अपन दोनों मार खाएँगे। तो भैया ऐसे काम मत करना, पता चला स्कूल में जाके बोले कि सर पढ़ा रहे थे हमको चैप्टर यूरोप वाला, Mind map पढ़ा रहे थे, वहाँ पे सर ने कहा जाके बोल के आओ भैया madam you are very beautiful, ठीक है। तो ये सब कांड मत करना, देखो पहले बता रहा हूँ मैं, ठीक। तो भाई मैं जिम्मेदारी नहीं लेने वाला हूँ, पीछे हट जाऊँगा, पहले बता रहा हूँ तुम्हें। चलो वहाँ बच्चा कांड करके आ गया, बाद में जो है मडाम ढूंढ रही कुणाल सर कहाँ है। चलो आगे बात करते हैं ना। अरे ये तो पन्ना पलट गया, रुको पन्ने वापस करते हैं। चलो तो अगर आप देखोगे तो ला पात्रे और ली सेटोइन का आइडिया इन्होंने इंट्रोड्यूस किया। अब ये क्या कहते हैं कि भैया पहले के जमाने में क्या हुआ करता था कि जो राजा महाराजा हुआ करते थे इनका अपना झंडा था जो इनके डायनेस्टी को, इनके खानदान को डिनोट करता था। तो उन्होंने कहा भैया इस झंडे से कॉमननेस की भावना नहीं आ रही, अभी हमको क्या करना पड़ेगा, फ्रांस का अपना खुद का झंडा बनाना पड़ेगा, ट्राई कलर तिरंगा झंडा, जिसमें तीन कलर होंगे जो फ्रांस के लोगों को रिप्रेजेंट करेंगे, बिकॉज तभी तो फ्रांस के लोग फील कर पाएँगे कि हम एक राष्ट्र एक देश का हिस्सा हैं। तो ये कर दिया भाई इन्होंने। फिर अगर आप देखोगे तो स्टेट जनरल टाइप की एक पॉलिटिकल बॉडी हुआ करती थी, जैसे भारत में पार्लियामेंट है, संसद भवन है, जो का क्या करता है, कानून बनाता है, बहुत सारे लॉज बनाता है, पॉलिसीज बनाता है, वैसे ही फ्रांस के अंदर स्टेट जनरल हुआ करती थी। हालाँकि इस बॉडी का, इस पॉलिटिकल बॉडी का कोई काम धाम नहीं था। क्यों? क्योंकि राजा जो था इतना नालायक था कि इस पॉलिटिकल बॉडी का इस्तेमाल सिर्फ और सिर्फ नए टैक्सेस को बढ़ाने के लिए करता था, नए टैक्सेस इंट्रोड्यूस करने के लिए करता था। तो अभी क्या किया गया, इसको दोबारा सेलेक्ट किया गया और इसका नाम बदल के नेशनल असेंबली रख दिया गया, ठीक है। तो अभी फ्रांस के पास आप कह सकते हैं प्रॉपर पार्लियामेंट आ गया, ठीक है ना। अब अगर आप देखोगे यहाँ पे एक सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव एडमिनिस्ट्रेशन लाया गया जो एक कॉमन रूल्स बनाएगा यहाँ पे रहने वाले सारे सिटीजन्स के लिए। तो इनका कॉन्सेप्ट बहुत सिंपल था, क्रांतिकारी चाहते थे कि देश के अंदर एक सेंट्रल सिस्टम हो, है ना, जो पूरे देश को मैनेज करे और सबके लिए जो कानून बनाए जाए वो एक जैसे बनाए जाए, ताकि लोग जो है बड़ी आसानी से एक तो एक दूसरे से कॉमननेस फील करें, एक दूसरे से जुड़े हुए फील करें और सबके लिए कानून अगर एक होगा तो सबको बेनिफिट होगा, है ना। अब अगर आप यहाँ पे देखोगे जितने भी इंटरनल कस्टम्स, इंटरनल कस्टम्स मतलब अगर आप देखेंगे बच्चों तो यहाँ पे बहुत सारे मतलब टैक्सेस आपको पे करने पड़ते थे फालतू में, है ना। अगर आप कोई सामान खरीद रहे हैं या बेच रहे हैं उस पर बहुत सारे टैक्सेस हैं। इसके अलावा लोगों के ऊपर बहुत सारे कर्जे हैं, तो इन सारी चीजों को इन्होंने क्या किया, हटा दिया, माफ कर दिया। फिर उन्होंने क्या किया कि एक uniform system of weights and measurements लेके आए। पहले क्या था कि फ्रांस के अलग अलग हिस्सों में जो system of weights and measurements है वो बिल्कुल अलग अलग है, तो इससे क्या बिजनेस करने में, व्यापार करने में बहुत दिक्कत है, आपको सामान खरीदने में बहुत दिक्कत है, बेचने में बहुत दिक्कत है। तो इन्होंने क्या किया, इन सबको हटा करके एक यूनिफॉर्म, एक जैसा system of weights and measurements ये लोग ने स्टैब्लिश कर दिया। अब अगर आप देखें तो फ्रेंच यहाँ पे कॉमन भाषा बन गई। पहले क्या था कि लोग यहाँ पे अलग अलग तरीके की बोलियाँ बोलते थे, कोई कोई बोली बोल रहा है, कोई कोई बोली बोल रहा है। तो अभी इन्होंने कहा कि भैया इससे काम नहीं बनेगा, अपने को क्या करना पड़ेगा, अपने को फ्रांस को एक कॉमन भाषा बनाना पड़ेगा, फ्रांस को एक कॉमन लैंग्वेज बनाना पड़ेगा, तभी कॉमन करेगा, तभी जाकर के लोग फील कर पाएँगे कि एक दूसरे से कनेक्टेड है। तो ये क्वेश्चन आता है पाँच नंबर में, तो आप पाँच नंबर के अंदर ये पॉइंट्स लिख सकते हैं बच्चों, ठीक है, डन। चलिए अब कहानी आगे बढ़ती है भाई।
अब क्या होता है कि जीवन में सब कुछ सही चल रहा होता है। अच्छा, फ्रांस के अंदर जो आंदोलन हो रहे होते हैं उसके चलते जो यूरोप के अलग-अलग हिस्से थे वहां पे भी लोग बड़े मोटिवेट हो जाते हैं। For example Germany, Holland, Switzerland वगैरह। तो यहाँ के लोग भी फ्रांस के लोगों की देखा देखी अपने देशों के अंदर पॉलिटिकल क्लब्स बनाने लगते हैं। तो इनको भी ऐसा लगता है कि फ्रांस की आर्मीज के अंदर वो दम है कि हमारे देशों के आके अंदर आकर के हमारे देश के राजाओं की भी बैंड बजा सकते हैं। तो एज अ लोग, एज अ रिजल्ट आप देखोगे तो फ्रांस का जो आंदोलन है वो बहुत सारे लोगों को इंस्पायर करता है यूरोप के अंदर। और that is one of the reason कि अगर आप देखेंगे जो फ्रांस की आर्मीज जब इन इलाकों में जाके अटैक करती हैं तो उसका सबसे बड़ा रीजन वहां के लोगों को भी जाता है, बिकॉज वहां के लोग खुद चाहते थे कि फ्रेंच आर्मीज आए और इनके यहाँ आ करके अपने जैसा सिस्टम लागू करते हैं, ठीक है। उसके बाद अगर आप देखोगे तो इसके बाद हमारे फ्रांस के पॉलिटिकल हिस्ट्री में अगर आप देखेंगे हमारे फ्रांस के पॉलिटिकल हिस्ट्री के अंदर एक जबरदस्त बदलाव आता है, ठीक है, एक जबरदस्त बदलाव आता है और वो बदलाव आता है in the form of Napoleon. अगर आप देखेंगे नेपोलियन क्या है, एक नेपोलियन एक मिलिट्री जनरल है, ठीक है। नेपोलियन की अगर हम बात करें तो नेपोलियन क्या है बच्चों, नेपोलियन एक मिलिट्री जनरल है जो काफी पावरफुल बनते हैं और साथ ही साथ फ्रांस के बाद में राजा बनते हैं। अब क्या होता है, नेपोलियन की स्टार्टिंग की जो जिंदगी है वो ठीक ठाक चल रही है, लेकिन नेपोलियन के पास असली पावर आती है 1799 से। 1799 में बहुत सारे क्रांतिकारी युद्ध लड़े जा रहे थे जिसमें फ्रांस इन्वॉल्व था और उन युद्धों में से कई सारे युद्धों को हमारे नेपोलियन भैया ने भी लीड किया था। अब नेपोलियन को लगता है कि फ्रांस के पॉलिटिकल हालात बहुत ज्यादा अच्छे नहीं है, तो एक बहुत अच्छा मौका है फ्रांस में अपना कब्जा जमाने का। तो ये क्या करते हैं, फ्रांस में एक नई तरीके की सरकार स्टार्ट करते हैं जिसको आप कहते हैं कॉन्सुलेट। क्या बोलते हैं बेटा इसको आप लोग? कॉन्सुलेट। ये मैंने बैचेस में पढ़ाया है आपको, डन। तो फ्रांस में एक नई तरीके की सरकार की स्टार्टिंग करते हैं जिसको कहते हैं कॉन्सुलेट, और ये बन जाते हैं फ्रांस के पहले कॉन्सुल। उसके बाद 1804 में अपने आप को डिक्लेयर कर लेते हैं फ्रांस का राजा यानी फ्रांस का एम्परर। और जब 1804 में अपने आप को डिक्लेयर करते हैं फ्रांस का एम्परर तो अपना एक सिविल कोड लेके आते हैं, ठीक है, जिसको आप नेपोलियनिक कोड के नाम से भी जानते हो। अब इस सिविल कोड के अंदर तीन मेजर मुद्दे हैं। नंबर वन, इन्होंने क्या किया कि जन्म के आधार पे यानी बर्थ के आधार पे जितने भी बेनिफिट्स दिए गए, जितने भी राइट्स दिए गए, उनको खत्म कर दिया। दूसरा, अभी जिसके पास पैसा है वो पब्लिक वो प्राइवेट प्रॉपर्टी खरीद सकता है। तीसरा, जो कानून है अभी सबके लिए इक्वल है, यानी तीन पॉइंट्स क्या याद रखोगे। Number one, abolish the privileges based on birth, दूसरा इक्वालिटी बिफोर द लॉ, और तीसरा secure the right to property, है ना, डन। अब इसके अलावा अगर आप देखोगे तो हमारे नेपोलियन ने और भी बहुत सारे अच्छे काम किए थे। फॉर एग्जांपल, जिन जिन इलाकों में जिन जिन इलाकों में नेपोलियन का कब्जा था, नेपोलियन एक तो बहुत युद्ध लड़ता था, बहुत वॉर्स लड़ता था, तो इसने क्या किया था, यूरोप के कई सारे इलाकों में कब्जा कर लिया और जिन जिन इलाकों में इसने कब्जा किया वहां पे कई सारे एडमिनिस्ट्रेशन बदलाव किए, कई सारे अच्छे चेंजेस किए। अब इसके अलावा अगर आप देखोगे तो नेपोलियन ने फ्यूडल सिस्टम खत्म कर दिया। फ्यूडल सिस्टम क्या होता है, जमींदारी जैसा सिस्टम। जैसे भारत में जमींदार होते हैं ना, वैसे यूरोप के अंदर भी क्या होता था, जो बड़े बड़े पैसे वाले लोग होते थे उन लोग अपनी जमीन खरीदते थे। अब उस जमीन के ऊपर क्या करते थे, किसानों को एज मजदूर हायर करते थे, उनसे काम करवाते थे, ठीक है। तो इस सिस्टम में क्या था, बेचारा किसान बहुत परेशान था। तो नेपोलियन ने क्या किया, सिस्टम को आगे बिल्कुल खत्म कर दिया।
ऐसे अगर आप देखोगे जो अलग अलग व्यापार करने वाले लोग होते हैं, जो बिजनेस करने वाले लोग होते हैं, कई बार अपने ग्रुप्स बना लेते हैं। फॉर एग्जांपल अगर कोई मिठाई बेचने वाला आदमी, तो ऐसे मिठाई बेचने वाले पांच छह दुकानदार होंगे, तो ये लोग क्या करेंगे, मिल करके अपना एक ग्रुप बना लेंगे जिससे इनके प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया जा सके, अगर कोई प्रॉब्लम्स होती हैं तो, ठीक है, सरकार के सामने रख सकें। तो ऐसे ग्रुप्स को आप कहते हैं गिल्ड्स। क्या बोलते हैं बेटा ऐसे ग्रुप्स को हम लोग गिल्ड्स कहते हैं। तो अगर हम बात करें बच्चे, तो यहाँ पे जो गिल्ड्स थे उनके ऊपर पहले बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस थे, तो नेपोलियन ने क्या किया, इन रेस्ट्रिक्शंस को आके हटा दिया। अब क्या हुआ, ट्रांसपोर्टेशन कम्युनिकेशन सिस्टम्स को भी इंप्रूव कर दिया। तो लोगों को लगा यार कि नेपोलियन हमारा मसीहा है, नेपोलियन हमारा सेवियर है, यानी नेपोलियन ही ऐसा इंसान है जो हमारी जिंदगी को बेहतर बता सकता है। तो लोग बहुत खुश हो गए। लेकिन कहते हैं ना कि बच्चे चार दिन की चांदनी और फिर अंधेरी रात, तो बिल्कुल हालात यहाँ पे भी सेम है कि नेपोलियन ने भले ही बहुत सारे पॉजिटिव चेंजेस किए, लेकिन कुछ ऐसी चीजें हैं जो नेपोलियन के अगेंस्ट चलेगी। फॉर एग्जाम्पल इसने क्या किया कि लोगों का पॉलिटिकल फ्रीडम ले लिया, यानी अभी आप कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं बना सकते फ्रांस में, नेपोलियन के अगेंस्ट आप नहीं जा सकते। इसके अलावा कई सारे इलाकों में इसने टैक्सेस बढ़ा दिए, यानी टैक्सेस कम किए तो कई जगह टैक्सेस बढ़ा भी दिए, ठीक है। इसके बाद अगर आप देखोगे तो हमारे नेपोलियन ने सेंसरशिप इंट्रोड्यूस कर दिया। सेंसरशिप क्या होता है बच्चों, यानी मीडिया के ऊपर कंप्लीट कंट्रोल, कि मीडिया में क्या छपने वाला है, किताबों में क्या छपेगा, बुक्स में क्या छपेगा, क्या क्या न्यूज़पेपर में आएगा। अगर सरकार के अगेंस्ट कोई भी चीज है तो उसको छापा नहीं जाएगा, यानी आप मीडिया को पूरी तरीके से कंट्रोल कर रहे हो तो जो आप बोलोगे मीडिया वो छापेगी। इसको कहते हैं सेंसरशिप, यानी फ्रीडम ऑफ द मीडिया आपने खत्म कर दिया। फिर आप देखोगे कि नेपोलियन बहुत ज्यादा युद्ध लड़ता है, वॉर लड़ता है, तो उसके लिए उसको क्या चाहिए, उसके लिए उसको बहुत सारे सोल्जर्स चाहिए। अब वो सोल्जर्स कहां से आएंगे बच्चे, तो ये क्या करता था, लोगों को जबरदस्ती उठा के आर्मी में रिक्रूट करता था, यानी जबरदस्ती कहता था कि लोगों से कि आप आइए और आर्मी में भर्ती हो जाइए। लोगों का मन भी नहीं तब भी जबरदस्ती उठा के आर्मी में भर्ती कर रहा है। अब अगर आप देखेंगे बच्चों यहाँ पे क्या होता है बच्चे, नंबर वन नेपोलियन के डाउनफॉल की बात करते हैं। देखिए 1813 और 1814 में क्या होता है, तो चार बड़े चोर हैं यूरोप के, यानी ब्रिटेन, ऑस्ट्रिया, प्रशिया और रशिया। ये क्या करते हैं, इनको लगता है कि नेपोलियन की पावर बहुत ज्यादा बढ़ती जा रही है। अब क्या है, इनको इस बात से खतरा है, तो इनको लगता है अगर नेपोलियन को कंट्रोल नहीं किया गया तो हमारी बैंड बजा देगा। तो ये लोग क्या करते हैं, मिल करके ग्रुप बनाते हैं, कोएलिशन बनाते हैं और दो बड़े युद्ध लड़े जाते हैं, ठीक है। एक था बैटल ऑफ लिप्जिग जो कि 1813 में लड़ा गया था, और दूसरा है बैटल ऑफ वाटरलू जो कि लड़ा गया 1815 में। और बैटल ऑफ वाटरलू में जब नेपोलियन फाइनली हार जाता है तो उसको as a prisoner, as a कैदी जो है सेंट हेलेना के आइलैंड में भेज दिया जाता है, जहां पे बाद में जाके इसकी डेथ हो जाती है। तो नेपोलियन का काम धंधा खत्म। अब आगे बढ़ते हैं फटाफट से बच्चों। अब अगर आप देखोगे तो एनसीईआरटी कहती है यार कि यूरोप के जो हालात थे बहुत नाजुक थे। यूरोप के अंदर सबसे बड़ी दिक्कत यह थी कि यहाँ पे यूरोप जो है अलग-अलग हिस्सों में बटा है, यानी जहां पे बड़े-बड़े राजा याद कर रहे हैं। अगर आप आज जिसको आप ऐसा कंट्री जानते हो ना, जर्मनी, इटली, स्विट्जरलैंड, ये कंट्रीज नहीं हुआ करते थे, ये अलग-अलग राजाओं के अंडर आने वाले राज्य हुआ करते थे, जहां पे रहने वाले लोग बहुत अलग थे, है ना। इनकी भाषा अलग थी, इनकी कल्चर अलग थी, इनके बोलने चालने का तरीका अलग था, खाना पीना भी अलग था। तो ऐसे केसेस के अंदर इनसे एक राष्ट्र को बनाना एक बहुत बड़ा चैलेंज है। अब एनसीईआरटी कहती है भाई इसका बड़ा अच्छा एग्जांपल है आपका हैब्सबर्ग एम्पायर। हैब्सबर्ग एम्पायर की बात करेंगे तो हैब्सबर्ग एम्पायर रूल करता था ऑस्ट्रिया से लेकर हंगरी के बीच में। अब दिक्कत यह कि यहाँ पे आने वाले लोगों का जो <clears throat> लैंग्वेज था, जो कल्चर था, वो बहुत डिफरेंट था। अगर आप हैब्सबर्ग एम्पायर की बात करेंगे तो हैब्सबर्ग एम्पायर के अंदर क्या क्या आता था? बोहेमिया आता था, है ना, कार्नियोला आता था, स्लोवेनिया आता था, इसके बाद ट्रांसिल्वेनिया आता था, ठीक है, गैलिशिया आता था। तो कई सारे ऐसे इलाके हैं जो किसके अंडर आते थे हमारे हैब्सबर्ग एम्पायर के अंदर। टायरोल भी इसी का हिस्सा था। अब दिक्कत यह है कि यहाँ पे रहने वाले लोगों का जो कल्चर है, जो इनकी भाषा है, जो बोलचाल है, वो बहुत अलग अलग है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपसे बात करूं तो यहाँ पे नंबर वन जो लोग यहाँ पे रह रहे हैं हैब्सबर्ग एम्पायर में बहुत अलग हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आप देखोगे हंगरी में रहने वाले लोग जो हैं, आधे ज्यादा लोग यहाँ पे मग्यार भाषा बोलते हैं और बाकी आधे जो है कुछ अलग भाषा बोलते हैं। ऐसे अगर आप गैलिशिया की बात करो तो गैलिशिया में जो एरिस्टोक्रेसी यानी जो पावरफुल लोग हैं, पैसे वाले लोग हैं, वो पॉलिश भाषा का प्रयोग करते हैं। ऐसे अगर आप देखोगे हैब्सबर्ग एम्पायर के अंदर लोम्बार्डी और वेनिशिया भी आते थे। लोम्बार्डी और वेनिशिया में रहने वाले लोग इटालियन भाषा बोलते हैं। यानी अगर आप पूरे हैब्सबर्ग एम्पायर की बात करो तो अपने आप में एक बड़ी खिचड़ी है। खिचड़ी इसलिए बिकॉज यहाँ पे रहने वाले लोगों की भाषा अलग है, इनका रहने का तरीका अलग है, इनका कल्चर अलग है। इनमें सिर्फ एक बात कॉमन है कि इनका राजा कॉमन है। ये हैब्सबर्ग एम्पायर के अंदर रहते हैं, बस यही कॉमन है, बाकी कोई कॉमन नहीं है। तो इनके अंदर राष्ट्रवाद की भावना लाना, इनके अंदर nationalism की फीलिंग लाना अपने आप में एक बहुत बड़ा चैलेंज है। चलिए अभी फीलिंग कैसे डेवलप होगी इसको समझने के लिए हमें समाज को समझना जरूरी है कि यूरोपियन समाज कैसा था। अब देखिए यूरोपियन समाज के अंदर ना तीन बड़े ग्रुप्स हैं। नंबर वन एरिस्टोक्रेसी, ठीक है, दूसरा है पीजेंट्री यानी फार्मर्स, और तीसरा है आपका मिडिल क्लास। ठीक है, एरिस्टोक्रेसी के साथ क्या है, ये वो लोग हैं जो बहुत पैसे वाले हैं और बहुत पावरफुल हैं, हालांकि इनकी पॉपुलेशन बहुत कम है। अब मजे की बात क्या है कि ये लोग फ्रेंच भाषा बोलते हैं, इनके पास बड़ी बड़ी जमीन जायदाद हैं, और साथ ही साथ बच्चे आप देखोगे तो ये लोग आपस में ही शादियां कर लेते हैं, यानी इनके आप कहेंगे तो आप देखेंगे तो इनकी बड़ी बड़ी जो अमीर परिवार हैं उनमें आपस में शादियां हो जाती हैं। जैसे भारत में इंग्लिश का बड़ा रौला चलता है, अगर आप इंग्लिश बहुत अच्छी बोलते हो तो ऐसा माना जाता है यार बहुत बड़े पढ़े लिखे आदमी हो। तो वैसे ही इनका माना जाता था कि जो फ्रेंच ये लोग थे वो फ्रेंच भाषा को बड़ा अच्छा बोलते थे। तो फ्रेंच भाषा को सारे बिजनेस पर्पसेस के लिए और जितने भी ऑफिशियल पर्पसेस होते हैं तो उसके लिए लोग फ्रेंच भाषा का प्रयोग करते हैं। ठीक है, अब अगर आप किसानों की बात करेंगे तो जो मेजॉरिटी पॉपुलेशन है यूरोप की वो किसान पॉपुलेशन है। हालांकि किसानों की हालत यूरोप के अंदर अलग अलग है। जैसे कुछ हिस्सों में किसानों के पास खुद की जमीन है, कुछ हिस्सों में वो रेंट पे लेकर के क्या काम कर रहे हैं, कुछ इलाके ऐसे हैं जहां पे किसान एज मजदूर काम कर रहे हैं बड़े बड़े लैंडलॉर्ड्स की जमीनों पे, तो किसान की हालत भी काफी खराब है। हालांकि किसान की जो पॉपुलेशन है पूरे यूरोप में सबसे ज्यादा है। अब तीसरे नंबर पे आती है मिडिल क्लास। अगर आप देखोगे जब इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ, इंडस्ट्रियलाइजेशन मतलब जब बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज बनना स्टार्ट हुई तो उससे क्या हुआ कि उसके आसपास शहर बनना भी स्टार्ट हुए। अब इस शहर में जो रहने वाले लोग हैं मैक्सिमम ऐसे लोग हैं जो कोई ना कोई जॉब कर रहे हैं, तो इनकी इनकम क्या फिक्स्ड है। अभी जब इनकी फिक्स्ड इनकम आनी स्टार्ट हुई तो इन्होंने अपना जीवन इंप्रूव करना स्टार्ट हुआ। एज ए रिजल्ट आप देखते हो कि मैक्सिमम लोग यहाँ पे पढ़ लिख गए। तो जब लोग पढ़ लिख गए तो इन्होंने सवाल उठाना स्टार्ट किया कि हम लोग इतना मेहनत करते हैं, इतना पैसा कमाते हैं, टैक्स देते हैं, लेकिन फिर भी समाज के बेनिफिट्स हमको नहीं मिल रहे। तो इनको लगा कि इनको आंदोलन करने की जरूरत है। अब क्या होता है बच्चे, तो इसी भावना से एक और बड़ा जबरदस्त टर्म निकलता है, इसको हम कहते हैं लिबरल nationalism. तो लिबरल शब्द आया एक लैटिन भाषा से जिसका मतलब है फ्री यानी स्वतंत्र होना, और nationalism का मतलब है राष्ट्रवाद। तो अगर आप देखेंगे तो इनको राष्ट्रवाद की जो फीलिंग है इनके अंदर धीरे धीरे स्ट्रांग होती जा रही है। तो इनको अभी क्या चाहिए, इनको बहुत सारी फ्रीडम्स चाहिए। तीन तरह की freedom, number one social freedom, दूसरी चाहिए पॉलिटिकल फ्रीडम, तीसरी चाहिए इकोनॉमिक फ्रीडम। डन।
तो ये जितने भी आपके मिडिल क्लासेस के लोग हैं जो काम धंधा करने वाले हैं, जॉब करने वाले हैं, इनको क्या लगता है कि नंबर वन कि लोगों के पास इक्वालिटी होनी चाहिए। इनको लगता है कि कानून हर एक इंसान के लिए सेम होना चाहिए। हालांकि गरीबों की बात नहीं कर रहे, ये अपने लोगों की बात कर रहे हैं, जो पढ़े लिखे लोग हैं, जो पैसे वाले लोग हैं, उनके लिए एटलीस्ट कानून सेम होना चाहिए। ये गरीबों को वोटिंग अधिकार देने के फेवर में नहीं है। फिर अगर मैं बात करूं पॉलिटिकल टर्म्स में, ये चाहते हैं कि एक ऐसी सरकार बने जिसमें एक पार्लियामेंट हो। ये ये नहीं चाहते कि राजा को आप हटा दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। ये कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की से ओके हैं, ये डेमोक्रेसी की बात नहीं कर रहे। ये कह रहे हैं जो राजा की सरकार हो उसके ऊपर एक संविधान हो, एक कॉन्स्टिट्यूशन हो और पार्लियामेंट बनाया जाए जिस पार्लियामेंट में लोगों से अप्रूवल लेकर के फिर डिसीजन लिया जाए। ठीक है, तो ये एक ऐसी सरकार चाहते हैं जहां पे पार्लियामेंट हो और राजा की पावर को कंट्रोल करने के लिए एक संविधान हो। फिर अगर आप देखोगे इकोनॉमिक टर्म्स में, तो इकोनॉमिक टर्म्स में अगर आप देखोगे तो राजा की सरकारों ने क्या किया था, जबरदस्ती मार्केट्स पे रेस्ट्रिक्शन लगा दिए, जबरदस्ती फालतू के टैक्सेस लगाए हुए हैं, जिससे व्यापार करना बहुत मुश्किल है। तो लोग चाहते हैं इस फालतू के रेस्ट्रिक्शंस को, इस फालतू के टैक्सेस को यहाँ पे हटाया जाए। फॉर एग्जाम्पल अगर आप देखेंगे जो 39 जर्मन स्पीकिंग स्टेट्स थे, है ना, 39 जर्मन स्टेट्स थे, यानी 39 जर्मन बोलने वालों के, जो बोलने वाले, देखिए इसको ऐसा समझते हैं बच्चों, 39 ऐसे स्टेट्स थे जहां पे लोग क्या बोलते थे, जहां पे लोग जर्मन भाषा बोलते थे। डन, ठीक है, चलिए एक मिनट, लोग बहुत आगे आ गए, चलो काफी आगे आ गए, ओके एक मिनट वापस आते हैं बच्चों जल्दी से, ठीक है डन। तो अभी आप देखोगे बच्चों यहाँ पे कि 39 ऐसे स्टेट्स थे, हमारे जो नेपोलियन भैया थे उन्होंने यूरोप के कई सारे इलाकों पे कब्जा किया था, उसमें से 39 ऐसे स्टेट्स थे जहां पे जो लोग हैं वो क्या बोलते थे बेटा, जर्मन भाषा बोलते थे। तो इनके ग्रुप को हम कहते हैं जर्मन कन्फेडरेशन, ठीक है। अब अगर आप देखोगे तो यहाँ पे हर एक स्टेट का अपना खुद का करेंसी था, हर एक स्टेट का अपना खुद का वेट्स एंड मेजरमेंट का सिस्टम था। यानी अगर आपको यहाँ पे अगर कपड़ा भी खरीदना हो तो बच्चे हर एक जगह कपड़े की वैल्यू वेरी करती थी। हम लोग भारत में कपड़ा या लेंथ किस यूनिट में मेजर करते हैं, हम लोग कपड़े को या लेंथ को मेजर करते हैं यहाँ पे मीटर और सेंटीमीटर में। यहाँ पे कपड़ा मेजर किया जाता था एलए में, ठीक है, तो एलए इनका यूनिट था। और मजे की बात यह है कि हर एक एलए का जो वैल्यू है वो हर एक स्टेट में अलग अलग था। अब इससे क्या था, व्यापार करना बहुत मुश्किल हो गया। अब इन्होंने सोचा एक काम करते हैं कि कस्टम्स यूनियन बनाई जाए, एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन बनाई जाए जिसकी जिम्मेदारी होगी जो फालतू के टैक्सेस हैं इनको हटाया जाए और व्यापार करना इजी बनाया जाए। तो कस्टम्स यूनियन को जर्मन भाषा में कहते हैं जोलवरीन। क्या बोलते हैं बेटा इसको हम लोग, जोलवरीन। तो अगर आप देखोगे तो 1834 में जो प्रशिया था, इन सबका नेता बन के आगे आता है, कहता है भैया एक बड़ा स्ट्रॉन्ग जर्मन स्टेट है, ये इन सबका नेता बन के आगे आता है, कहता है काम करो मैं इनिशिएटिव लेता हूं, और बाकी जर्मन स्टेट्स इसको सपोर्ट करते हैं। और ये लोग क्या करते हैं, कस्टम्स यूनियन बनाते हैं जिसका नाम था जोलवरीन। तो जर्मन भाषा में कस्टम्स यूनियन को हम जोलवरीन कहते हैं। इसका फॉर्मेशन कब हुआ, अठारह सौ चौंतीस, एटीन थर्टी फोर में। इसने क्या किया, जितने फालतू के टैक्सेस को हटा दिया, जो जरूरत से ज्यादा करेंसियां चल रही थी, 30 से ज्यादा करेंसी थी, उसको रिड्यूस करके 2 कर दिया। अब क्या हुआ, जब रेलवेज का नेटवर्क इंप्रूव हुआ, जब लोगों को ये सारी चीजें बेहतर लगी, तो यहां पे जर्मन लोगों को लगा कि यार अगर हम लोग एक राष्ट्र बना लें, एक देश बना लें तो कितना बढ़िया हो जाएगा। एक देश हो, उसकी एक सरकार हो, एक जैसे कानून हो, तो सबको जीने में मजा आएगा। चलिए, तो राष्ट्रवाद की भावना आप कह सकते हैं लोगों के अंदर बहुत ज्यादा बढ़ रही है। अब मजे की बात की जाती है, यहाँ पे क्या होता है बच्चों, कि 1815 में जितनी भी सरकारें बनी थी वो सब कंजर्वेटिव थी। कंजर्वेटिव का मतलब ये वो सरकारें हैं जो पुराने तौर तरीकों में बिलीव करती हैं। फॉर एग्जांपल इनके हिसाब से मोनार्की, नोबिलिटी, ये सब बहुत अच्छी चीजें हैं और इनकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए। अब क्या है कि जितने भी चार चोर हैं आपके, ब्रिटेन, रशिया, ऑस्ट्रिया, प्रशिया, इन लोगों को लगता है कि यार नेपोलियन ने बहुत ज्यादा उथल पुथल मचा दिया है। तो ये लोग क्या करते हैं, ये लोग ऑस्ट्रिया का एक शहर है वियना करके, वहां पे एक कांग्रेस बुलाते हैं, एक पंचायत बुलाते हैं और ये कहते हैं कि भैया एक काम किया जाए, इस पंचायत में एक ट्रीटी साइन की जाए, एक संधि साइन की जाए, एक एग्रीमेंट साइन किया जाए और नेपोलियन ने जितना भी उथल पुथल मचाया है यूरोप के अंदर उसको वापस से सही कर दिया जाए। अगर आप देखोगे जब फ्रांस में रेवोल्यूशन स्टार्ट हुआ था उससे पहले वहां पे जो सरकार थी वो एक एब्सोल्यूट मोनार्की थी और वहां पे कौन सी डायनेस्टी रूल करती थी, बर्बन डायनेस्टी। तो अभी बर्बन डायनेस्टी को रेवोल्यूशन के टाइम पे उठा के फेंक दिया गया था। तो इन्होंने क्या किया, वियना में एक संधि साइन की, एक ट्रीटी साइन की, इसको आप ट्रीटी ऑफ वियना कहते हो। अब क्या होता है बच्चों यहाँ पे, तो बर्बन डायनेस्टी उसको वापस से पावर में रिस्टोर कर दिया जाता है। अब फ्रांस के एक्सपेंशन को रोकने के लिए, फ्रांस की पावर को रोकने के लिए जरूरी था कि इसके आसपास कुछ ऐसे स्टेट्स बनाए जाएं जिनको ये ब्रिटेन, रशिया, ऑस्ट्रिया, प्रशिया बड़ी आसानी से कंट्रोल कर पाए। तो क्या होता है फ्रांस के बॉर्डर पे, सॉरी बच्चों, तो क्या होता है फ्रांस के बॉर्डर पे नीदरलैंड्स बनाया जाता है, किंगडम ऑफ नीदरलैंड्स, उसको बेल्जियम दे दिया जाता है। ऐसी प्रशिया को अपने वेस्टर्न फ्रंटियर पे काफी सारे इलाके मिल जाते हैं, रशिया के पास पोलैंड का काफी सारा हिस्सा आ जाता है। तो ये लोग क्या करते हैं कि जितना भी इलाका जो हमारे, अ, नेपोलियन ने कब्जा किया था उसको आपस में लोग बांट लेते हैं, एक्सेप्ट ये जर्मन कॉन्फेडरेशन के। तो जर्मन कॉन्फेडरेशन था ना, थर्टी नाइन स्टेट्स का ग्रुप था, इसको टच नहीं किया गया। तो मेजर ऑब्जेक्टिव यही था कि यार जितनी भी मोनार्कीज को, राजा की सरकारों को यहाँ पे नेपोलियन ने तहस नहस कर दिया था, उनको वापस से स्टैब्लिश किया जाए और जितने भी चेंजेस यहाँ नेपोलियन ने किए हैं उसको वापस से पहले जैसा कर दिया जाए। चलिए अगर आप बात करेंगे तो हमारे देश के अंदर अगर आप देखोगे तो हमारे लाइक फॉर एग्जांपल यूरोप में कुछ ऐसे लोग भी थे जिनको जल्दी रेजोल्यूशन चाहिए थे। फॉर एग्जांपल ऐसे लोग जिन सरकारों को अपोज कर रहे हैं, तो ऐसे लोगों को नाम दिया गया क्रांतिकारी यानी रेवोल्यूशनरीज। उसमें दो क्रांतिकारी बड़े हैं जिनका नाम आता है गुसीपी मजीनी और गुसीपी गरिबाल्डी। अगर मजीनी की बात करेंगे तो मजीनी का यह मानना था कि भैया इटली को यूनाइट करना बहुत जरूरी है। मजीनी का जन्म कब हुआ? मजीनी का जन्म हुआ जेनोआ नामक शहर में 1807 में, ठीक है। उसके बाद आप देखोगे इन्होंने बड़ी यंग उम्र में एक सीक्रेट सोसाइटी को ज्वाइन किया जिसका नाम था कार्बोनारी, ठीक है। फिर इनको बिलीव था कि यार इटली जो कि अभी बहुत सारे हिस्सों में डिवाइडेड है, इसको यूनाइट करके एक रिपब्लिक बनाना चाहते थे। इन्होंने दो सीक्रेट सोसाइटीज बनाई थी, इसका एक नंबर का क्वेश्चन आता है। पहली थी यंग इटली जो कि बनाई गई मार्सले में, और दूसरी थी बेटा यंग यूरोप जो कि बनाई गई आपकी बर्न के अंदर। अब अगर आप देखोगे सीक्रेट सोसाइटी क्या होता है, कोई भी ऐसा संगठन होता है जो कि चोरी छुपे सरकार के अगेंस्ट काम कर रहा है। तो यहाँ पे जो क्रांतिकारी थे किसी ना किसी ऐसे सीक्रेट संगठन से जुड़े हुए थे। दूसरा नाम आता है यहाँ पे गरिबाल्डी का। देखिए गरिबाल्डी को भी बड़ा फेमस इटालियन फ्रीडम फाइटर माना जाता है। तो एक ऐसे परिवार से आते थे जो सी ट्रेड में इन्वॉल्व था, यानी समुद्र व्यापार करता था। अगर आप देखोगे 1833 में इन्होंने यंग इटली मूवमेंट को ज्वाइन किया, ठीक है, और बहुत सारे आंदोलन में पार्टिसिपेट किया। 1834 में एक आंदोलन हुआ था जिसमें गरिबाल्डी को लगभग लगभग पकड़ लिया गया था और गरिबाल्डी भाग गए थे कहां पे, साउथ अमेरिका। अब अगर आप देखेंगे 1807 में गरिबाल्डी जो है इनका बड़ा फेमस आंदोलन जिसको आप कहते हैं द थाउजेंड, ठीक है, expedition of the thousand to South Italy, because South Italy अगर आप देखो कि साउथ इटली किसके कब्जे में था, बर्बन डायनेस्टी ऑफ स्पेन के कब्जे में। तो उसको फ्री करवाने के लिए क्या करते हैं, अपनी वॉलंटियर्स की आर्मी लेके जाते हैं। वॉलंटियर्स कौन होते हैं, जो अपनी मर्जी से कोई काम करने को तैयार हैं। तो इनकी जो वॉलंटियर्स की आर्मी उसको ये रेड शर्ट्स कहते हैं। और इस आर्मी को लेकर के साउथ इटली जाते हैं, वहां पर लड़ाई चलती है, लड़ाई को जीत जाते हैं और साउथ इटली को अपने कब्जे में ले लेते हैं। ठीक है, तो कहा जाता है इटालियन यूनिफिकेशन इनका रोल बहुत बड़ा है। अब अगर आप देखेंगे 1830 से 1848 तक के जो साल है बहुत जबरदस्त है। क्यों? नंबर वन, पहला क्या होता है, जुलाई 1830 में क्या होता है बच्चे, दोबारा से फ्रांस में आंदोलन होता है, बिकॉज फ्रांस के हालात बहुत खराब हैं, लोगों के पास खाने पीने को नहीं है, लोगों का जीवन बहुत बेकार है। तो वहां पे जो 1830 में क्या होता है, एक आंदोलन होता है। तो 1815 में जिसको वहां राजा बनाया गया था, I guess Louis 18 था शायद वो, ठीक है, मतलब लुई खानदान का एक इंसान था। तो उस जमाने में 1815 में जो ट्रीटी ऑफ वियना के बाद जिसको राजा बनाया गया था, फ्रांस के लोग 1830 में उसको अपने पद से उतार देते हैं। फ्रांस में दोबारा से जुलाई में 1830 में रेवोल्यूशन होता है और लोग क्या करते हैं, राजा को भगा देते हैं। और राजा के भगाने के बाद क्या किया जाता है, वहां पे एक और इंसान को बनाया जाता है वहां का राजा, जिसका नाम था लुई फिलिप। तो अभी क्या होता है कि फ्रांस में दोबारा से एब्सोल्यूट मोनार्की चेंज हो जाती है कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की में। यानी इसको ऐसे समझिएगा कि जो ट्रीटी ऑफ वियना हुआ उसने क्या किया, 1815 में दोबारा से बर्बन डायनेस्टी को रीस्टैब्लिश कर दिया, यानी फ्रांस बन गया एक एब्सोल्यूट मोनार्की। अब क्या हुआ कि अगले 15 सालों में वो राजा कुछ खास काम तो कर नहीं रहा था, तो लोग बड़े गुस्सा हो गए, तो लोगों को कर, लगा कि फिर आंदोलन करना चाहिए। तो लोगों ने क्या किया, 1830 में फ्रांस में फिर आंदोलन किया। उस आंदोलन का रिजल्ट ये आया कि जिस राजा को गद्दी पर बैठाला गया था उसको भगा दिया गया, उसकी जगह एक नए इंसान को राजा बनाया गया जिसका नाम था लुई फिलिप, और अभी फ्रांस बन गया कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की। डन बच्चों, चलिए आगे बात करते हैं। अब इसका रिजल्ट क्या हुआ, देखिए एक ऑस्ट्रिया के ड्यूक थे राजकुमार जिनका नाम था मेटरनिच, वो कहते हैं कि when France sneezes the rest of Europe catches cold, यानी फ्रांस में अगर थोड़ी सी हलचल भी मच जाए तो उसका इंपैक्ट यूरोप पे आता है। इसका बड़ा अच्छा एग्जांपल है बच्चे बेल्जियम। अब जो जुलाई में फ्रांस में रेवोल्यूशन हुआ उसका सीधा इंपैक्ट पड़ा नीदरलैंड्स में। अब नीदरलैंड्स के अंदर अगर आप देखोगे तो बेल्जियम उसका हिस्सा था। अब बेल्जियम का एक शहर है ब्रसेल्स करके, जो अभी उसका कैपिटल है, वहां पे एक आंदोलन चालू होता है। उस आंदोलन का रिजल्ट ये होता है कि बेल्जियम यूनाइटेड किंगडम से ऑफ नीदरलैंड से अलग हो जाता है, ठीक है, इंडिपेंडेंस डिक्लेयर कर देता है। इसके अलावा अगर आप देखोगे तो ऐसे ही नेशनल सेंटिमेंट्स यूरोप के अलग अलग हिस्सों में फैल रहे हैं। फॉर एग्जांपल ग्रीस, अगर आप ग्रीस की बात करेंगे तो ग्रीस के ऊपर एक मुस्लिम एम्पायर रूल कर रहा है जिसका नाम है ओटोमन एम्पायर, ठीक है। ओटोमन शब्द कहां से आता है, जो सबसे पहले रूलर थे इसके उस्मान, तो उसको वेस्टर्न लोग ना उसका नाम नहीं बोल पाते थे, उसको ओटोमान कहते थे। तो पहले ऐसे बंदे हैं जिन्होंने ओटोमान साम्राज्य की स्थापना की थी, है ना, तुर्की में, और ये ओटोमन टर्की ने बहुत सारे यूरोप के हिस्सों में कब्जा किया हुआ है। अब मजे की बात क्या है कि जो ग्रीस की जनता है वो मैक्सिमम क्रिश्चियन है और ओटोमन साम्राज्य क्या है, मुस्लिम है। अभी क्या होता है कि यहाँ के लोगों में जब राष्ट्रवाद की भावना जागती है तो उनको लगता है यार कि हमको स्वतंत्र होना बहुत जरूरी है, और इनको आप देखोगे तो बहुत सारे यूरोपियंस का भी सपोर्ट मिलता है, जिसकी मदद से क्या होता है बच्चे, ये लोग इंडिपेंडेंस डिक्लेयर कर देते हैं। एक ट्रीटी साइन की जाती है 1832 में, जिसको आप कहते हो ट्रीटी ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपोल या ट्रीटी ऑफ इस्तानबुल, और उसके बाद जो बन जाता है हमारा ग्रीस एक इंडिपेंडेंट नेशन। अब अगर आप देखें बच्चों नाउ तो बहुत सारे ऐसे लोग थे जिनका मानना था कि अगर आपको सही में आंदोलन करना है, सही में क्रांति लानी है, तो सिर्फ आंदोलन करने से कुछ नहीं होगा, लोगों को कल्चरल में भी बिलीव कराना बहुत जरूरी है। तो रोमांटिसिज्म क्या है, कल्चरल मूवमेंट है जो इस बात को कहता है कि भैया सिर्फ साइंटिफिक तरीके से आजादी नहीं पाई जा सकती, आपको अपने देश का अगर स्पिरिट को देखना है, अगर देश में लोगों में एक कॉमन आइडेंटिटी बनानी है, लोगों को जोड़ना है, तो लोगों को कल्चर के थ्रू जोड़ना पड़ेगा, ठीक है। अगर आप देखोगे बच्चे, एक जर्मन फिलोसफर हैं जोहान गॉटफ्राइड हर्डर, ये कहते हैं कि असली जर्मन कल्चर को ढूंढना है तो कॉमन लोगों के बीच में जाओ, जिसको आप दस वो कहते हैं, तो असली जर्मन कल्चर आपको उन्हीं के बीच मिलेगा। अगर आप देखोगे तो इसको बहुत तरीके से रिवॉल्ट, मतलब बहुत तरीके से सेलिब्रेट किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल पोलैंड के अंदर एक बड़े फेमस कंपोजर थे कारोल कुर्पिंस्की, तो उन्होंने जो पोलैंड के जो नेशनल डांसेस थे उनको as a symbol of resistance बना दिया था। फिर अगर आप देखोगे पोलैंड में जब रशिया कब्जा करता है, और रशिया क्या करता है कि पोलैंड के जितने भी स्कूल कॉलेज है सबसे पॉलिश भाषा को हटा देता है। वो कहता है कि अब पॉलिश भाषा कहीं भी यूज नहीं की जाएगी, सिर्फ रशियन यूज की जाएगी। तो पोलैंड के लोग क्या करते हैं, रशिया के खिलाफ आंदोलन करते हैं, बट रशिया पावरफुल है तो उस आंदोलन को दबा देता है। अब वहां के जो चर्च के प्रीस्ट वाले लोग हैं, प्रीस्ट मतलब वो जाके जो पुजारी वगैरह हैं चर्च के, तो उन लोग को कहा जाता है कि आप रशियन में प्रेयर करिए, ठीक है। लेकिन वहां के पुजारी इस बात को नहीं मानते, वो कहते हैं कि नहीं भैया हम पॉलिश भाषा में ही प्रेयर करेंगे। एज अ रिजल्ट बहुत सारे प्रीस्ट को, बहुत सारे फादर लोग को उठा के जेल में डाल दिया जाता है। लेकिन एक बड़ा अच्छा, अ, मतलब एग्जाम्पल प्रेजेंट करता है कि किस तरीके से लोगों की जो भाषा है, लोगों का जो कल्चर है, वो उनको जोड़े रखता है, लोगों को एकजुट करता है। तो अभी आप देखोगे यूरोप के अंदर राष्ट्र बनने की भावना, मोनार्की से फ्रीडम पाने की भावना, राष्ट्रवाद की भावना एक दिन पे दिन, दिन पे दिन, दिन पे दिन बहुत स्ट्रांग होती जा रही है। अब क्या होता है, आग में घी डालने वाला काम। देखिए होता क्या है बच्चों, 1830 से 1848 का जो समय था वो यूरोप के लिए बड़ा मुश्किल था। रीजन क्या है कि मैक्सिमम कंट्रीज में पॉपुलेशन बढ़ गई है, इसके अलावा जो लोग हैं बेटा वो जॉब्स ढूंढ रहे हैं लेकिन जॉब्स अवेलेबल नहीं है, खाने के लिए लोगों के पास खाना नहीं है। एज अ रिजल्ट क्या होता है, 1848 के अंदर एक बार दोबारा से पेरिस की जनता सड़कों पर उतर आती है, ठीक है। लोगों के पास बहुत गरीबी, लोग बहुत गरीब हो गए, लोगों के पास खाने के लिए नहीं है, लोगों के पास जॉब नहीं है। तो क्या होता है, पेरिस की जनता सड़क पर उतार आती है और 1848 के अंदर ये क्या करती है, सीधा सीधा बच्चे राजा पे अटैक करने भागती है। तो पुलिस वहां पे क्या करती है, बैरिकेड्स लगा देती है राजा को बचाने के लिए। लेकिन सिचुएशन इतनी आउट ऑफ कंट्रोल हो गई कि राजा को अभी धोती उठा के भागना पड़ता है। यानी जो उस जमाने में जो 1830 में जिन्होंने इसको राजा बनाया था, यानी लुई फिलिप को राजा बनाया गया था, लुई फिलिप भी बेकार साबित हुआ। तो 1848 में पेरिस में दोबारा आंदोलन हो रहा है। अभी पेरिस की जनता पागल हो चुकी है, उसको क्या चाहिए, उसको सोल्यूशन चाहिए भाई, ठीक है, उसको अपने लिए इंसाफ चाहिए, उसको खाना चाहिए, उसको जॉब चाहिए। तो ये राजा, राजा तो दे नहीं पा रहा है। तो पेरिस की जनता क्या होती है, सड़कों पर उतर आती है, आंदोलन करती है। एज अ रिजल्ट जो लुई फिलिप है उसको यहाँ धोती उठा के भागना पड़ता है और फ्रांस दोबारा से बन जाता है एक रिपब्लिक, है ना, और जितने भी 21 साल और उससे ऊपर के लोग हैं उनको वोटिंग के अधिकार मिल जाते हैं। अगर आप देखोगे तो यही मतलब इस तरीके का बच्चे आपको रिवॉल्ट 1845 में सिलेसिया में भी देखने को मिलता है। सिलेसिया में क्या है, जो वहां के कॉन्ट्रैक्टर्स हैं वो बेचारे वीवर्स को ठीक पैसा नहीं दे रहे हैं, उनसे काम तो करवा रहे हैं बट उसको पैसा नहीं दे रहे। तो वीवर्स आंदोलन करते हैं, कॉन्ट्रैक्टर भी भाई इसको रिटेलिएट करता है, कॉन्ट्रैक्टर कहता है भाई नहीं दूंगा पैसा मैं तुमको। तो इस, इसमें काफी ज्यादा मारपिटाई होती है। फिर जो कॉन्ट्रैक्टर है वो आर्मी बुला के लाता है, कई सारे वीवर्स की मौत हो जाती है, ठीक है। तो सिलेसिया के जो रिवॉल्ट है बच्चे वो भी अपने आप में एक बड़ा अच्छा एग्जाम्पल है।
अब अगर आप देखेंगे बच्चों तो 1848 रेवोल्यूशन ऑफ द लिबरल्स, ठीक है, इस रेवोल्यूशन को लीड कौन कर रहा था? इस रेवोल्यूशन को लीड कर रहे थे यहाँ पे एजुकेटेड मिडिल क्लासेस, जिनका डिमांड था कि एक यूनाइटेड राष्ट्र बनाया जाए, एक यूनाइटेड देश बनाया जाए और उस देश में एक संविधान को लागू किया जाए। तो इसी ऑब्जेक्टिव के साथ जितने भी जर्मन स्टेट्स है, याद है आपको 39 जर्मन स्टेट्स, तो उनके जितने भी मिडिल क्लास वाले लोग हैं वो क्या करते हैं, अठारह में अठारह सौ अड़तालीस यानी एटीन्थ मई 1848 को ये लोग क्या करते हैं, एक पॉलिटिकल एसोसिएशन बनाते हैं और जितने भी वहां के जर्मन पॉलिटिकल एसोसिएशंस थे वो लोग अपने मेंबर्स को चूज करते हैं, ठीक है, और वोटिंग वगैरह की जाती है और 831 मेंबर्स को यहाँ पे चूज किया जाता है। तो इनका ऑब्जेक्टिव सिंपल था कि जितने भी जर्मन स्टेट्स हैं उनको मिला करके एक कॉमन देश बनाना, उसका एक कॉमन पार्लियामेंट बनाना, ठीक है। तो ये पार्लियामेंट कहां बुलाया जाता है? पार्लियामेंट बुलाया जाता है फ्रैंकफर्ट में। फ्रैंकफर्ट एक शहर है जर्मनी के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, एक चर्च है सेंट पॉल का, यहाँ पे सेंट पॉल के चर्च में इस पार्लियामेंट को बुलाया जाता है और जितने भी आपके मिडिल क्लास के लोग हैं वो एक कॉन्स्टिट्यूशन बनाते हैं। वो कहते हैं कि भैया प्रशिया के जो राजा थे उनको वो क्राउन ऑफर कहते हैं, कहते हैं कि आप एक काम करिए, हमारे जर्मन देश के राजा बन जाइए, लेकिन आपके पावर्स को एक कॉन्स्टिट्यूशन द्वारा कंट्रोल किया जाएगा। अब राजा इस बात पे गुस्सा हो जाता है, राजा कहता है भाई मैं पागल थोड़ी हूं कि अपने पावर्स को कंट्रोल करने दूंगा, मैं बेवकूफ थोड़ी कि अपने पावर्स पे कंट्रोल लगाऊंगा। तो राजा क्या करता है, राजा इस बात को नहीं मानता और जो बाकी राजा हैं अलग अलग स्टेट्स के उनके साथ वो आंदोलन करना स्टार्ट कर देता है, ठीक है। इसका रिजल्ट ये होता है कि भैया राजा पावरफुल है, आर्मी पावरफुल है, तो जितने भी मिडिल क्लास वाले लोग हैं इनको बेइज्जती करके बाहर भगा दिया जाता है और ये पार्लियामेंट आपका डिसॉल्व हो जाता है। तो ये आपका 1848 का फ्रैंकफर्ट पार्लियामेंट। यहाँ पे क्या हो रहा है, मिडिल क्लास वाले क्या कर रहे हैं बच्चे, मिडिल क्लास वाले ट्राई कर रहे हैं कि सारे जर्मन बोलने वाले स्टेट्स को यूनाइट करके एक राष्ट्र बनाया जाए, उसके एक राजा हो, उन राजा के ऊपर एक संविधान हो, लेकिन इनका पूरा आइडिया फेल हो जाता है। As a result Germany unite नहीं हो पाता। अब देखिए यहाँ पे आते हैं यूनिफिकेशन। देखिए तीन यूनिफिकेशन की हम बात करेंगे। नंबर वन, अब क्या होता है, जर्मनी के जो आपके बच्चे जर्मनी के अंदर जो सबसे स्ट्रॉन्ग स्टेट है प्रशिया, प्रशिया के जो चीफ मिनिस्टर है ऑटो वॉन बिस्मार्क, वो क्या करते हैं अपनी ब्यूरोक्रेसी स्किल्स, जैसे हमारे जयशंकर है ना, जयशंकर जी हमारे फॉरेन मिनिस्टर, वो बड़े अच्छे तरीके से डील करते हैं कंट्रीज के साथ, तो वैसी स्किल्स हमारे बिस्मार्क के पास भी थी। तो ये अपनी ब्यूरोक्रेसी स्किल्स और आर्मी को यूज करके क्या करते हैं, जर्मनी को यूनाइट करने का ट्राई करते हैं, ठीक है। तो सात सालों के बीच में तीन युद्ध लड़े जाते हैं, किसके साथ, हमारे डेनमार्क के साथ, ऑस्ट्रिया के साथ और फ्रांस के साथ। तीन लड़ाइयां लड़ी जाती हैं किसके, सात सालों के बीच में। और इसमें क्या होता है, जो प्रशिया की आर्मी वो जीत जाती है और उसके बाद जो है कैसर विलियम वन जो कि प्रशिया के राजा थे, एक जर्मन स्टेट के राजा बन जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या किया गया, जो प्रशिया के चीफ मिनिस्टर हैं ऑटो वॉन बिस्मार्क, उन्होंने ब्यूरोक्रेसी और आर्मी की मदद से क्या किया, तीन, तीन लोगों के साथ लड़ाई की। नंबर वन ऑस्ट्रिया, दूसरा डेनमार्क, तीसरा फ्रांस। इन तीनों के साथ प्रशिया जीत गया। एज ए रिजल्ट जितने भी एरियाज इनके कब्जे में थे वो छीन लिए गए और इनको मिला करके क्या बना दिया गया, एक यूनाइटेड जर्मन स्टेट, जिसके राजा कौन बने, कैसर विलियम वन। अब अगर आप बात करें, अगली बात करते हैं इटली की। इटली अगर आप देखोगे सात पार्ट्स में डिवाइडेड है। इटली में सिर्फ एक ऐसा स्टेट है सार्डिनिया पिएडमोंट का, जिसको एक इटालियन आदमी रूल कर रहा है। अब यहाँ पे जैसे बिस्मार्क जर्मनी में थे, वैसे यहाँ पे जो इसके चीफ मिनिस्टर है कैमिलो डिकेवर, ये क्या करते हैं बच्चों, ये बड़ी स्मार्ट तरीके से बच्चे इटली का यूनिफिकेशन करने में मदद करते हैं, ठीक है। अब अगर आप देखोगे इनसे पहले भी जो गुसीपी मजीनी था उसने ट्राई किया था इटली को यूनिफाई करने का, बट वो फेल हो गया था। अब क्या चीफ मिनिस्टर केवर जो है यहाँ पे मूवमेंट को लीड करते हैं और गरिबाल्डी की मदद से, गरिबाल्डी जो क्रांतिकारी हमने देखा अभी, उसकी मदद से क्या करते हैं, इटली को यूनिफाई कर देते हैं। फाइनली 1861 के अंदर जो विक्टर इमैनुअल सेकंड है उनको यूनाइटेड इटली का राजा घोषित किया जाता है। अब यहाँ बहुत सिंपल है बच्चे, यहाँ पे ये जो इंसान है आपका कैमिलो केवर, ये क्या करता है, पहले आपके फ्रांस की मदद से ऑस्ट्रिया को हराता है। जब ऑस्ट्रिया को हराता है तो नॉर्दर्न इटली इसके पास आ जाता है। अब इसकी देखा देखी कि जो सेंट्रल इटालियन स्टेट्स हैं वो भी इसको ज्वाइन कर लेते हैं और लास्ट में जो साउथ इटली का ऑब्स्टिकल बचता है ना, साउथ इटली को छुड़ाने का, उसमें गरिबाल्डी इनकी मदद कर देता है। तो ऐसे क्या होता है, सारे पार्ट्स यूनाइट हो जाते हैं और आपका इटली यूनाइटेड हो जाता है। अब अगर आप इंग्लैंड की बात करें तो इंग्लैंड का केस अलग है। इंग्लैंड में क्या है कि इंग्लैंड के अंदर आप देखोगे तो कोई एक राष्ट्र नहीं, कोई एक देश नहीं है, ये छोटे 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 आइलैंड्स हैं, ठीक है। अब जैसे फॉर एग्जांपल वेल्स हो गया, और स्कॉटलैंड हो गया, आयरलैंड हो गया, ये अलग अलग आइलैंड्स हैं और यहाँ पे रहने वालों लोगों का जो कल्चर है वो भी काफी अलग है। अब इनमें सबसे पावरफुल कौन है, इंग्लैंड वाले लोग, बिकॉज इंग्लैंड लोग वाले लोगों के पास बहुत सारा पैसा है। तो ये लोग क्या करते हैं, यहाँ का जो पार्लियामेंट है, पहली बात तो मोनार्की से पावर अपने हाथ में ले लेता है, ठीक है, और ये कहता है कि हम एक नेशन स्टेट बनाएंगे जिसमें इंग्लैंड को बीच में रखेंगे, इंग्लैंड सबसे पावरफुल होगा और बाकी सब इसके हिस्से होंगे। तो ये क्या करते हैं, स्कॉटलैंड के साथ एक एक्ट ऑफ यूनियन साइन करते हैं 1707 में, जिसके बाद फॉर्म होता है United Kingdom of Great Britain, ठीक है, जिसके बाद क्या फॉर्म होता है बच्चे, United Kingdom of Great Britain. अब दिक्कत क्या है कि स्कॉटलैंड वाले लोगों के साथ यहाँ बहुत भेदभाव किया जा रहा है। स्कॉटलैंड के अंदर भी दो तरीके के लोग हैं क्रिश्चियनिटी में, एक कैथलिक है, एक प्रोटेस्टेंट है। जो कैथलिक लोग हैं उनको ये जो प्रोटेस्टेंट वाले हैं बहुत परेशान कर रहे हैं, ठीक है, बिकॉज अगर आप देखोगे जो इंग्लैंड के मैक्सिमम लोग हैं वो प्रोटेस्टेंट हैं, तो ये लोग क्या कर रहे हैं, बाकी प्रोटेस्टेंट्स के साथ मिलकर कैथलिक्स को बहुत परेशान कर रहे हैं। जो स्कॉटलैंड के लोग हैं उनके मिनिस्टर्स को अपनी भाषा बोलने की इजाजत नहीं है, अपना ड्रेस पहनने का इजाजत नहीं है। इसके बाद अगर आप देखोगे 1801 में आयरलैंड के अंदर भी सेम होता है, आयरलैंड में भी सेम प्रॉब्लम है कैथलिक प्रोटेस्टेंट वाली। तो यहाँ के कैथलिक्स आंदोलन तो करते हैं लेकिन वो सक्सेसफुल नहीं होते। तो एज ए रिजल्ट 1801 में भी जबरदस्ती आयरलैंड को भी इनके साथ मिला लिया जाता है और एक नया ब्रिटिश नेशन स्टेट बन जाता है। इस नेशन स्टेट का अपना एक झंडा है, अपना एक नेशनल एंथम है और ये इंग्लिश को ही प्रमोट करे। तो आप देख सकते हो बाकी सारे कल्चर की बैंड बजा दी और इंग्लिश को इन्होंने प्रमोट कर दिया। अब क्या अगर आप देखेंगे बच्चों तो हमारे जो जर्मन आर्टिस्ट हैं या फिर फ्रेंच आर्टिस्ट हैं, सबने क्या किया है बच्चे, सबने यहाँ पे अपने देश को एक फीमेल फिगर के रूप में प्रेजेंट किया ताकि लोग इससे रिलेट कर पाए। फॉर एग्जाम्पल इसको हम कहते हैं फीमेल एलिगरी। क्या बोलते हैं बच्चे इसको हम लोग, एलिगरीज। तो फीमेल फॉर्म में जब कभी किसी देश को प्रेजेंट करते हैं तो उसको हम लोग कहते हैं एलिगरी। जैसे ये क्या है बच्चे, ये मरीन है, ये किसकी है, फ्रांस की है, ठीक है, तो इसको हम क्या कहते हैं, फ्रांस की एलिगरी कहते हैं, ठीक है, डन। अब अगर मैं बात करूं दूसरे नंबर पे आती है जर्मेनिया। जर्मेनिया किसको रिप्रेजेंट करती है बच्चे, जर्मेनिया रिप्रेजेंट करती है हमारी जर्मन स्टेट को, ठीक है। तो वैसे अगर हम बात करें ब्रिटेन की तो ब्रिटेन को रिप्रेजेंट करता है ब्रिटानिया। ब्रिटानिया बिस्किट की बात नहीं की जा रही है यहाँ पे, बच्चे कहेंगे सर ब्रिटानिया तो बिस्किट है। तो अगर आप देखेंगे बच्चे तो ब्रिटेन को रिप्रेजेंट करने वाली जो फीमेल एलिगरी है वो क्या है बच्चे, ये ब्रिटानिया है। जैसे इंडिया को रिप्रेजेंट करने वाली भारत माता है। तो आर्टिस्ट क्या करते थे कि देशों को एज अ फीमेल रिप्रेजेंट कर रहे हैं ताकि लोग उनसे ज्यादा रिलेट करके देख पाए, ठीक है प्यारे बच्चों। तो क्वेश्चन आता है वन वन मार्क्स में। चलिए अब बात करते हैं हमारे आज के लास्ट टॉपिक की, जो कि बहुत ही सिंपल है। तो लास्ट टॉपिक क्या कहते हैं बच्चों यहाँ पे, नंबर वन, कि आप देखेंगे कि हमारा एक ऐसा इलाका है, अगर देखेंगे एक माउंटेनियस रीजन है जिसको आप कहते हैं बाल्कन्स।
अभी बाल्कन्स यूरोप में वो इलाका है जहां पे रहने वाले लोग जो हैं बड़े अलग अलग कैटेगरी के हैं, मतलब इनकी भाषा, इनकी भाषा, बोलचाल, इनका कल्चर, ट्रेडिशन सब अलग है। तो इस बाल्कन रीजन्स के अंदर क्या आता है बच्चे, Bosnia, Serbia, Montenegro, Kosovo, Albania, Greece, ये सारे इलाके आते हैं। अगर आप देखेंगे तो इसमें बहुत बड़ा हिस्सा जो है किसके अंडर में आता है, ओटोमन एम्पायर के। ओटोमन एम्पायर क्या एक मुस्लिम एम्पायर है, ठीक है। और यहाँ पे रहने वाली जो जनसंख्या है बेटा वो काफी ज्यादा क्रिश्चियन है, मतलब बहुत ज्यादा ईसाई रहते हैं यहाँ पे। अब दिक्कत यह है नंबर वन यहाँ पे पहली बात तो धर्म का प्रॉब्लम है। अब क्या होता है कि इन लोगों में जब राष्ट्रवाद की भावना फैलती है तो इनको लगता है कि हमें एक मुस्लिम एम्पायर से इंडिपेंडेंट होने की बहुत जरूरत है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, बहुत सारे आंदोलन स्टार्ट हो जाते हैं। अब दिक्कत क्या है कि ये जितने भी आपके स्टेट्स हैं, पहली बात तो ये ओटोमन से अलग होना चाहते हैं, दूसरी बात ये आपस में बहुत जलते हैं। तो ये तो ये चाहते हैं कि पहली बात कि ओटोमन को छोड़ दें, और दूसरा ये चाहते हैं कि एक दूसरे के इलाके पे कब्जा कर लें। तो एज अ रिजल्ट क्या होता है, यहाँ बहुत सारे युद्ध छिड़ जाते हैं। अब इसमें जब बड़ी बड़ी पावर्स कूद जाती हैं, जैसे ब्रिटेन, रशिया, ऑस्ट्रिया, प्रशिया, तो ये इलाका इतना ज्यादा सेंसिटिव हो जाता है कि एंड ऑफ द डे आप देखोगे कि यहाँ वर्ल्ड वॉर वन हो जाती है, ठीक है। तो पहले यहाँ इस इलाके में बाल्कन वॉर्स होती हैं, फिर एंड ऑफ द डे आप देखते हो कि यहाँ पे वर्ल्ड वॉर वन हो जाती है। डन बच्चों, चलिए अच्छा, तो ये कहानी है भाई। अच्छा, तो हमने क्या देखा अभी यहाँ पे, विजुअलाइजिंग द नेशन पढ़ लिया। चलिए, तो बाल्कन्स में क्या है, आज के जमाने का Romania, Bulgaria, Albania, Greece, Croatia वगैरह। तो यहाँ पे रहने वाले लोगों को हम क्या कहते हैं, स्लाव कहते हैं। अब दिक्कत ये है बच्चे की जो बाल्कन्स हैं, एक तो पहले एक दूसरे से जेलस हैं, दूसरी बात ये चाहते हैं कि ओटोमन एम्पायर से इनको इंडिपेंडेंस मिल जाए, बिकॉज ओटोमन क्या है, ओटोमन एक मुस्लिम एम्पायर है, यहाँ पे रहने वाली जनसंख्या जो है वो क्रिश्चियन है, ठीक है। अब इसके बाद दिक्कत यह है कि यहाँ पे जो बड़ी बड़ी यूरोपियन पावर्स है वो भी इस इलाके में इंटरेस्टेड है। उनको लगता है कि अगर ये छोटे देश एक दूसरे पे कब्जा करेंगे तो हम इन पे कब्जा करके इनका इलाका छीन लेंगे और हम और अमीर हो जाएंगे। और इसी वजह से आप कह सकते हो कि बच्चे ये इलाका बहुत ज्यादा एक्सप्लोजिव हो जाता है। तो पहले 1912 और 1913 में यहाँ पे होती है बाल्कन वॉर्स, और उसके बाद अल्टीमेटली 1914 में हो जाती है यहाँ पे द फर्स्ट वर्ल्ड वॉर। चलिए इसी के साथ हमारे Mind maps को खत्म करते हैं। उम्मीद है मजा आया होगा आपको। बहुत छोटा सा, बहुत कम टाइम में मैंने ट्राई किया है आपको पूरे कॉन्सेप्ट को रिवाइज कराने के। चलिए ऐसी और Mind maps के साथ हम आगे भी मिलते रहेंगे। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, take care everyone and love you guys. मिलता हूं नेक्स्ट क्लास में।